जय हिंद विद्यार्थियों, आप सभी का अनअकैडमी के platform में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आइए विद्यार्थियों, आज हम एक नया सेशन आपके लिए लेकर आए हैं। वैसे विद्यार्थियों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज हम जो है रियासतों के सिलसिले को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और इसमें आज हम कुछ नई रियासत पढ़ने वाले हैं। वास्तव में जो आज का टॉपिक है यह bundelkhand की रियासतें हैं और इन bundelkhand की रियासतों में विद्यार्थियों हम जितनी भी bundelkhand क्षेत्र में रियासतें थीं उन सारी रियासतों पर बात करने वाले हैं। विद्यार्थियों, अनअकैडमी के द्वारा आप सभी को कुछ विशेष ऑफर अभी दिए जा रहे हैं जो कि केवल 28 तारीख तक वैलिड हैं। विद्यार्थियों, यदि आप मेरा कोड S10 का प्रयोग करके इस S10 का प्रयोग करके Subscription लेते हैं तो आपको 20% की छूट मिलेगी, साथ ही आपको 3 महीने का एक्सटेंशन भी यहाँ पर मिलना है। चलिए विद्यार्थियों, तो यहाँ समझते हैं कि MPPSC के लिए अभी आपका एक रैपिड रिवीजन बैच स्टार्ट हुआ है जो आपकी MPPSC 2022 को टारगेट कर रहा है। साथ ही यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो पटवारी के लिए पटवारी के लिए भी बैच चल रहे हैं टारगेटेड। यदि आपका एम पटवारी है तो आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही एफएलटीज भी हैं, 20 टेस्ट टोटल होने हैं जिसमें 10 आपके एफएलटी हैं और 10 टेस्ट जो हैं आपके क्या रहेंगे, यूनिट वाइज रहेंगे। तो यूनिट वाइज 10 टेस्ट और 10 एफएलटीज यहाँ पर आपको दी जा रही हैं। साथ ही विद्यार्थियों, यहाँ पर आपको यदि आप पीईबी या VYAPAM की तैयारी कर रहे हैं तब भी कोई भी Subscription लेने पर आपको 20% का यहाँ पर डिस्काउंट मिलेगा। आप मेरा कोड S10 का प्रयोग यहाँ पर कर सकते हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, आज की कक्षा को आगे बढ़ाते हैं। आज हमें पढ़नी है bundelkhand की रियासतें और bundelkhand की रियासतों में विद्यार्थियों सबसे पहले हम परिचय जान लेते हैं कि bundelkhand की रियासतों का प्रारंभ कहाँ से होता है, किस प्रकार है। तो समझिएगा, झांसी के झांसी के गहरवार शासक, गहरवार वंश के शासक हुए, गहरवार वंश के शासक हुए। इन्होंने bundelkhand क्षेत्र पर शासन किया और इस क्षेत्र को bundelkhand के नाम से जाना गया। कालांतर में यहाँ पर आपके इसे जजाक भुक्ति भी कहा जाता था। जब हम यहाँ पर चंदेल वंश आपके जितने भी पुराने राजवंश पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम बात करेंगे कि इसे किनके नाम पर, यानी कि अर्थात जय शक्ति के नाम पर इस क्षेत्र को जो है जजाक भुक्ति कहा जाता था। तो विद्यार्थियों याद रखिए, गहरवार शासकों ने यहाँ पर शासन किया, इसलिए इसे जो है bundelkhand कहा गया। वास्तव में ये सब बुंदेला शासक थे, इसलिए इस क्षेत्र को bundelkhand कहा गया। शुरुआत में मैंने बताया कि इसे जेजाक भुक्ति कहा जाता था, ठीक है, क्या कहा जाता था इसे? जेजाक भुक्ति के नाम से जाना जाता था। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि इस क्षेत्र को जो है आपका विंध्य क्षेत्र कहा जाता था पहले, क्योंकि यहाँ पर आप देखते हैं कि विंध्यवासिनी माता का मंदिर है। विंध्यवासिनी माता का मंदिर, माता का मंदिर होने के कारण कुछ लोगों का मानना है कि इसे विंध्य क्षेत्र कहा जाता था। साथ ही कुछ लोगों का ये मानना है, और साथ ही यदि देखा जाए तो इसे विंध्य क्षेत्र ना कह करके विंदेलखंड कहा जाता था, विंदेलखंड कहा जाता था। और वास्तव में कुछ इतिहासकारों का ये भी मानना है कि एक शासक हुए विंध्य शक्ति, विंध्य शक्ति, इन विंध्य शक्ति के नाम पर इस क्षेत्र का नाम विंदेलखंड पड़ा और बाद में कालांतर में इसे ही bundelkhand के नाम से जाना जाने लगा, bundelkhand के नाम से इसे जाना जाने लगा था। तो याद रखिएगा विद्यार्थियों, तो bundelkhand जो क्षेत्र है यहाँ पर गहरवार राजपूतों ने शासन किया था, इसलिए इसे क्या कहा गया, आपका bundelkhand कहा गया, बुंदेला शासकों ने शासन किया। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ रहे हैं विद्यार्थियों, यहाँ पर परिचय देख रहे हैं कि bundelkhand क्षेत्र में क्या-क्या चीजें हैं, कैसे इसकी शुरुआत हुई थी। साथ ही इसके हम प्रमुख शासक पढ़ने वाले हैं और स्थापत्य कला भी यहाँ पर हम देखने वाले हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, आज की क्लास को आगे बढ़ाते हुए अब अगले टॉपिक पर हम आगे चलते हैं विद्यार्थियों। सबसे पहले हमने क्या समझा कि झांसी के गहरवार राजपूत शासक थे जिनके वंशज विंध्य क्षेत्र पर शासन किया, इन्हें बुंदेला कहा गया और इस क्षेत्र को bundelkhand कहा जाने लगा। और अभी हमने एक और बात की थी कि यहाँ पर विंध्य शक्ति, विंध्य शक्ति नामक शासक ने शासन किया था, इसलिए ही इसे पहले विंदेलखंड।
और बाद में इसे ही bundelkhand कहा गया, बाद में इसे bundelkhand कहा गया। याद रखिएगा, विंध्य शक्ति ने यहाँ पर शासन किया तो बुंदेलखंड और फिर बाद में इसे bundelkhand कहा गया। चलिए आगे कुछ चीजों को समझते हैं कि इनका विस्तार कहाँ हुआ करता था, bundelkhand क्षेत्र का वास्तविक विस्तार कहाँ था, तो उसको समझते हैं। सबसे पहले यदि हम समझें, विस्तार जो है माना जाता है कि यहाँ से बेतवा नदी, आप सभी को पता है कि रायसेन से बेतवा नदी निकली है, तो यहाँ पर बेतवा, यहाँ पर बेतवा, नीचे आपकी नर्मदा नदी प्रवाहित हो रही है, तो यहाँ नीचे नर्मदा और ऊपर यदि हमने बात की तो बेतवा जाकर के यमुना में मिल जाती है, तो यहाँ पे यमुना, उत्तर में यमुना नदी, यहाँ कहीं पर आपका जो है आपका विंध्यवासिनी माता का मंदिर है। विंध्यवासिनी माता का जो मंदिर है, इस मंदिर तक इनका विस्तार माना जाता है। तो याद रखिएगा, तो यहाँ पर बेतवा नदी से, बेतवा नदी से कहाँ तक, विंध्यवासिनी माता के मंदिर तक, और उत्तर में यमुना से दक्षिण में नर्मदा नदी तक के पूरे क्षेत्र को bundelkhand माना जाता है। अब यदि हम बात करते हैं कि यह bundelkhand मुख्यतः किन-किन जिलों पर है, कहां-कहां विस्तृत था, तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश के आपके, मध्य प्रदेश के आपके जो है छतरपुर, टीकमगढ़, सागर, दमोह, पन्ना, दतिया आदि जिलों में विस्तृत था। वहीं उत्तर प्रदेश में हमीरपुर, बांदा, ललितपुर, झांसी और जालौन, इस क्षेत्र में bundelkhand का विस्तार हुआ करता था। चलिए, thank you so much. बिल्कुल पूरी यूनिट कंप्लीट कराएंगे। सबसे पहले mp history जो है अपन कंप्लीट करेंगे, फिर आर्ट एंड कल्चर पर आने वाले हैं, ठीक है। चलिए, जय हिंद, गुड इवनिंग। आगे समझते हैं बेटा। चल, तो हमने देखा कि इनका विस्तार कहाँ था। सबसे पहले हमने विस्तार समझा कि यमुना से लेकर यम, आपके नर्मदा नदी तक, वहीं हमने देखा बेतवा नदी से विंध्यवासिनी माता के मंदिर तक इनका विस्तार माना जाता है। साथ ही यदि हमने बात की कि उत्तर प्रदेश के कुछ जिले हमीरपुर, बांदा, ललितपुर, झांसी और जालौन bundelkhand में आते हैं। वहीं मध्य प्रदेश के छतरपुर, टीकमगढ़, सागर, दमोह, पन्ना और दतिया जो है ये सारे आपके जिले bundelkhand में आते हैं। वहीं अब अगली बात करते हैं कि अब यहाँ पर bundelkhand में कितनी रियासतें थी जो हम पढ़ने वाले हैं।
यहाँ सबसे पहले हम ओरछा रियासत की बात करेंगे, ओरछा रियासत पढ़ेंगे। bundelkhand में बहुत सारी रियासतें थी, साथ ही कुछ रियासतें वर्तमान यूपी में हैं। मध्य प्रदेश में आपके ओरछा है, पन्ना रियासत मध्य प्रदेश में, चंदेरी बानपुर रियासत मध्य प्रदेश और यूपी वाले क्षेत्र में है। साथ ही यही दतिया रियासत, छतरपुर रियासत और जैतपुर रियासतें जो हैं ये हम प्रमुख रूप से पढ़ने वाले हैं। एक और रियासत है, इसको भी हम यहाँ पर देखेंगे, जैसे कि आपका शाहगढ़ रियासत के नाम से जाना जाता है। तो शाहगढ़ रियासत भी हम इसमें कवर करने वाले हैं आज के लेक्चर में। तो आज के लेक्चर में याद रखिएगा, bundelkhand की सारी रियासतें हम पढ़ेंगे। ओरछा रियासत, पन्ना रियासत, यहाँ आपकी चंदेरी बानपुर रियासत, शाहगढ़ रियासत, जैतपुर रियासत, छतरपुर रियासत और आपकी दतिया रियासत, ये सारी रियासतें पढ़ने वाले हैं। तो शुरुआत हम करते हैं किससे, ओरछा रियासत से स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास थोड़ी लंबी होने वाली है क्योंकि आप समझिएगा bundelkhand में इतनी सारी रियासतें हैं और सारी रियासतों को हमें कवर करना है। और तो और यहाँ पर दो तीन और रियासतें हैं जो हम पढ़ेंगे, जैसे कि शाहगढ़, इन छह के अलावा शाहगढ़ तो हमें पढ़नी ही पढ़नी है और विजयराघवगढ़ रियासत भी हम यहाँ पर देखेंगे। ठीक है, तो ये सारी रियासतें आज हम कवर करने वाले हैं बेटा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, समझते हैं सबसे पहले ओरछा रियासत को। ओरछा रियासत की यदि हम बात करते हैं तो इसका प्राचीन नाम हुआ करता था गंगापुरी। तो याद रखिएगा इसका प्राचीन नाम क्या था, गंगापुरी था। और तो और इन ओरछा रियासत के आदि पुरुष या संस्थापक माने जाते हैं रुद्र प्रताप सिंह। तो याद रखिएगा रुद्र प्रताप सिंह बुंदेला जो है संस्थापक माने जाते हैं किसके, ओरछा रियासत के। अब इसमें कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं, जैसे सबसे पहले हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं परिचय। तो सबसे पहले हम परिचय देखेंगे, फिर प्रमुख शासक देखने वाले हैं और शासकों के बाद हम जो है मुख्यतः स्थापत्य कला पर भी बात करेंगे। याद रखिएगा शासकों में सबसे पहले संस्थापक रुद्र प्रताप सिंह के बारे में जानेंगे, फिर आपके भारती चंद्र जी के बारे, फिर मधुकर शाह, ऐसे जितने भी शासक हुए हैं ओरछा में और जो महत्वपूर्ण है उन पर ज्यादा चर्चा करेंगे, जहां से प्रश्न पूछने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। वैसे तो देखा जाए तो हर वंश में बहुत सारे या हर रियासत में बहुत सारे राजा हैं, अब हमें वहां पर सिलेक्ट करना होता है। देखिए देखा जाए तो सिलेबस बहुत वास्ट है, लेकिन लगातार जहां से प्रश्न आ रहे हैं और संभावित है कि यहां से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो उन शासकों पर ज़्यादा ध्यान दिया जाए तो वह ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा।
हमें पेपर ओरिएंटेड बनना है विद्यार्थियों, हमें ये नहीं है कि पीएचडी करना है किसी विषय पर। तो आप समझिएगा जो सिलेबस में है हमें वो कवर करना है और आगामी समय पर जहां से प्रश्न पूछे जा सकते हैं उन पर विशेष यहाँ पर फोकस करना है। तो आइए यहाँ पर शुरुआत करते हैं हमारी ओरछा रियासत। सबसे पहले संस्थापक आपके रुद्र प्रताप सिंह के बारे में पढ़ते हैं। तो बेटा हमने अभी बताया आपको कि ओरछा रियासत के आदि पुरुष कौन माने जाते हैं, रुद्र प्रताप सिंह माने जाते हैं, यानी कि ये फाउंडर हैं। साथ ही यदि हम बात करते हैं तो इन्होंने अपनी राजधानी, इन्होंने अपनी राजधानी जो है वो किसे बनाया था, ओरछा को ही इन्होंने अपनी राजधानी बनाया था। साथ ही यदि हम बात करते हैं कि यह बाबर के समकालीन थे, ठीक है, ये किसके समकालीन चल रहे हैं, यह समकालीन है बाबर के। और विद्यार्थियों एक और चीज समझ लीजिए, इन्होंने दो महत्वपूर्ण लोधी शासकों से युद्ध लड़ा था। पहले हैं सिकंदर लोधी और दूसरे हैं इब्राहिम लोधी। तो याद रखिएगा इन्होंने सिकंदर लोधी और इब्राहिम लोधी से युद्ध लड़ा था। साथ ही इन्होंने अपनी राजधानी, हमने अभी समझा कि इन्होंने अपनी राजधानी ओरछा को बनाया है और साथ ही ओरछा में यह अपना एक दुर्ग बनाने वाले हैं या किला बनाने वाले हैं जिसका नाम है ओरछा दुर्ग या ओरछा किला। तो याद रखिएगा ओरछा का किला यदि पूछा जाता है कि ओरछा के किले का निर्माण किसने या दुर्ग का निर्माण किसने कराया था, तो संस्थापक रुद्र प्रताप सिंह जी ने ही यहाँ पर इसका निर्माण कार्य पूर्ण कराया था। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। दो तीन चीजें यहाँ महत्वपूर्ण हमने देखी कि सबसे पहले यह संस्थापक हैं, दूसरी बात यह समझी कि यह बाबर के समकालीन है, तीसरी बात विद्यार्थियों हमने यह समझी कि इब्राहिम लोधी और सिकंदर लोधी से इन्होंने युद्ध लड़ा था, और चौथी बात यह महत्वपूर्ण समझी कि इन्होंने जो है आपके ओरछा दुर्ग का निर्माण कराया है। अब आपके रुद्र प्रताप सिंह के पश्चात इनके पुत्र अब शासक बनने वाले हैं भारती चंद्र, ठीक है, तो याद रखिएगा कौन बने हैं, भारती चंद्र। ऑब्वियस सी बात है इनके पिता बाबर के समकालीन थे, तो ये समकालीन रहने वाले हैं, समकालीन रहने वाले हैं हुमायूं के। तो हुमायूं के समकालीन कौन होंगे यहाँ पर, आपके भारती चंद्र होंगे। साथ ही एक और बात समझते हैं कि जिस समय, जिस समय जो है सिकंदर, शेरशाह सूरी ने, याद रखिएगा जिस समय शेरशाह सूरी ने कलिंजर पर आक्रमण किया था, कलिंजर पर इन्होंने आक्रमण किया था, अब याद रखिएगा, जिस समय इन्होंने कलिंजर पर आक्रमण किया उस समय कलिंजर के नरेश हुआ करते थे कीर्ति सिंह। कीर्ति सिंह वहां के शासक हुआ करते थे। साथ ही यदि हम बात करते हैं कलिंजर पर आक्रमण किसने किया था? शेर शाह सूरी ने। शेर शाह सूरी ने यहाँ पर आक्रमण किया। अच्छा, अब कलिंजर अभियान में कीर्ति सिंह की सहायता करने वाले हैं ये, ठीक है। तो कीर्ति सिंह की सहायता भी इन्होंने की थी, सहायता करने वाले हैं भारती चंद्र। तो याद रखिएगा इन्होंने इनकी सहायता की थी। और ये भी याद रखिए कलिंजर अभियान शेर शाह सूरी का अंतिम अभियान था। साथ ही विद्यार्थियों, इसी अभियान में आप सभी को पता होगा कि इनके ऊपर गोला गिरने से शेर शाह सूरी का देहांत हो जाता है। तो यहाँ हमने यह महत्वपूर्ण बात समझी कि भारती चंद्र ने किसकी सहायता की थी? कीर्तिपाल की सहायता की थी या कीर्ति सिंह की सहायता की थी, जो शासक हुआ करते थे कलिंजर के। साथ ही यहाँ पर हम देख रहे हैं कलिंजर का जो अभियान था वह अंतिम अभियान माना जाता है शेरशाह सूरी का, क्योंकि यहाँ पर इनके ऊपर ही गोला गिर जाने के कारण इनका देहांत हो गया था। ठीक है, चलिए तो आगे समझते हैं भारती चंद्र के बारे में कुछ और महत्वपूर्ण बातें। उसी समय पर जब भारती चंद्र शासक हुआ करते थे तो मध्य प्रदेश में शेरशाह सूरी के पुत्र जो है वह लगातार, यानी कि इस्लाम शाह जो सूरी थे वो लगातार मध्य प्रदेश में अपने पैर पसारते जा रहे थे। उन्होंने अपने पुत्र को यहाँ पे एक प्रकार से भेजा था कि आप जाकर के साम्राज्य विस्तार कीजिए। तो इस्लाम शाह ने, याद रखिएगा आपका एक बार प्रश्न भी पूछा गया है कि शेर शाह सूरी के उत्तराधिकारी कौन हुए, तो इस्लाम शाह ही जो थे वो उनके उत्तराधिकारी थे। तो याद रखिएगा कि जो इस्लाम शाह सूरी हैं वो अब आक्रमण करने वाले हैं bundelkhand क्षेत्र में और यह जतारा नामक क्षेत्र पर अधिकार कर लेंगे, जो जतारा वर्तमान का टीकमगढ़ में था। तो जतारा पर आक्रमण करते हैं और उसका नाम बदल करके इस्लामाबाद रख देते हैं। तो याद रखिएगा इस्लामाबाद नाम रख दिया। भारती चंद्र को जब इस बात की जानकारी मिलती है कि इस्लाम शाह ने आक्रमण किया है और आक्रमण करके जतारा पर अधिकार कर लिया है, तो वह जतारा पर अब आक्रमण करने वाले हैं। भारती चंद्र इस पर आक्रमण करते हैं और पराजित करके जतारा पर फिर पुनः से अधिकार कर लेते हैं। और जतारा पर पुनः से अधिकार करके, क्योंकि इस्लाम शाह ने उसका नाम बदल करके इस्लामाबाद कर दिया था, तो यह पुनः से उसका नाम बदल करके जतारा कर देते हैं। तो याद रखिएगा वापस से क्षेत्र छीना है किससे? इस्लाम शाह से। अब अगले शासक भारती चंद्र के बाद बनने वाले हैं आपके मधुकर शाह। तो अगले शासक कौन हुए? मधुकर शाह, उनके पुत्र शासक बने भारती चंद्र के।
और यह समकालीन होने वाले हैं अकबर के। तो याद रखिएगा यह किसके समकालीन थे? तो यह समकालीन है अकबर के। अब कुछ और चीजें यहाँ पर समझ लेते हैं। कहा जाता है प्रारंभिक स्वाधीन सत्ता स्थापित करने में इनका योगदान बहुत महत्वपूर्ण था। इसके अलावा इन्होंने कुछ यहाँ बहुत महत्वपूर्ण निर्माण कार्य कराए हैं, जिसमें से दो मंदिर बहुत ज्यादा ही महत्वपूर्ण हैं। सबसे पहला है राम राजा मंदिर। तो याद रखिएगा सबसे पहला राम राजा मंदिर जो है यह बहुत महत्वपूर्ण है। तो याद रखिएगा ओरछा में राम राजा मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो मधुकर शाह ने करवाया था। साथ ही यहाँ एक और मंदिर है जिसका नाम है राज मंदिर। तो राज मंदिर का निर्माण भी किसने कराया था? मधुकर शाह ने कराया था। वास्तव में यह जो राज मंदिर है यह आपके विष्णु भगवान पर, विष्णु भगवान को समर्पित है। याद रखिएगा विष्णु भगवान को समर्पित कौन सा? राज मंदिर। और राम जी का राजा राम मंदिर या राम राजा मंदिर जो है इसका निर्माण किसने कराया था? मधुकर शाह जी ने करवाया था। अच्छा, एक बात मैं और बता दूं आपको, एक बात और बताना चाहता हूं मैं आप सभी को। हाँ, दुर्ग और फोर्ट एक ही बात है, अंग्रेजी और हिंदी में इसको अलग-अलग बोला जाता है, दुर्ग और फोर्ट। हाँ, लेकिन यदि अगर किला बोला गया और महल बोला गया है तो उसमें जरूर अंतर होता है। किला जो है वास्तव में चार दीवारी से चारों तरफ से बंद होता है, ठीक है। वहीं महल जो है केवल एक निवास के लिए, एक घर टाइप से आप समझ सकते हैं, तो उसे महल कहा जा सकता है। लेकिन किला जो है बहुत बड़ा क्षेत्र होता है जो कि चार दीवारी से बंद होता है। उस किले के अंदर बहुत सारे आपके महल बने होते हैं। तो याद रखिएगा आप दुर्ग बोल दें या किला बोल दें, एक ही बात होती है वहां पर, या उसको ही हम अंग्रेजी में फोर्ट कह देते हैं, ठीक है। तो फोर्ट जो है वो एक ही बात है। चलिए अच्छा, अब आगे समझते हैं। हमने देखा कि इन्होंने राम राजा मंदिर बनवाया था और आपका राज मंदिर बनवाया है। जो राज मंदिर है वो विष्णु भगवान को यहाँ समर्पित है। अच्छा, एक बहुत महत्वपूर्ण बात और आपको बता देता हूं, bundelkhand के शासक स्वयं को जो है वह लक्ष्मण जी के वंशज माना करते थे, और लक्ष्मण जी के वंशज मानते हुए अपने आप को कभी यह गद्दी पर या सिंहासन पर नहीं बैठे, क्योंकि यह अपनी सिंहासन पर या गद्दी पर श्री राम जी को स्थान दिया करते थे। तो ये श्री राम जी को स्थान देते हुए कभी ये सिंहासन पर बैठ करके इन्होंने शासन नहीं किया, क्योंकि अपने आप को यह लक्ष्मण जी का वंशज मानते थे। तो चलिए समझते हैं आगे। तो यहाँ पर दो मंदिर हमने समझे अभी कि एक है आपके राम राजा मंदिर और राज मंदिर का निर्माण इन्होंने करवाया है। साथ ही दूसरी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि अकबर ने एक संदेशा भेजा मधुकर शाह के समक्ष कि अब आप जो है दरबार में उपस्थित हुई और मुगलों की अधीनता स्वीकार कीजिए। मधुकर शाह जो हैं वो उनका प्रस्ताव ठुकरा देते हैं और मुगल दरबार में नहीं पहुंचते। इस आदेश की अवहेलना को देखते हुए अब अकबर इन पर आक्रमण करने के लिए एक सेना भेजने वाले हैं और उस सेना का नेतृत्व करने वाले हैं सादिक खां। याद रखिएगा, आप सादिक खां के नेतृत्व में मुगल सेना ने आक्रमण किया ओरछा पर। ओरछा के शासक मधुकर शाह यहाँ पर युद्ध लड़ते हुए देहांत हो जाते हैं या इनका देहावसान हो जाता है, युद्ध लड़ते हुए युद्ध भूमि में ही मारे जाते हैं। इसके पश्चात अब जो है मधुकर शाह के पुत्र क्षमा याचना करने वाले हैं, जिनका नाम था राम शाह। राम शाह पहुंचेंगे मुगल दरबार में, अकबर के समक्ष पहुंच करके उनसे क्षमा याचना करेंगे कि पिताजी से कुछ गलतियां हो गई थीं और साथ ही वह आपके दरबार में उपस्थित नहीं हुए, मैं जो है आपकी अधीनता स्वीकार करता हूं और माफी मांगते हुए उनसे अपना राजपाट वापस ले लिया। तो अब अगले शासक ओरछा के बनने वाले हैं रामशाह। अब रामशाह शासक तो बन गए हैं, लेकिन वास्तविक सत्ता इस समय पर इनके भाई इंद्रजीत के हाथों पर थी। तो वास्तविक सत्ता इस समय पर किसके हाथों पर है, याद रखिएगा, वास्तविक सत्ता जो है, वास्तविक सत्ता जो है इंद्रजीत के हाथों पर है। और एक और महत्वपूर्ण बात है कि इनके एक दरबारी कभी भी हुए जो कि आपके रामशाह के समय भी हुएंगे और आगे वीर सिंह देव जब शासक बनेंगे तब भी उनके दरबार में रहेंगे। तो केशव दास जो हैं, जिन्होंने वीर सिंह चरित्र नामक किताब लिखी है, तो इनकी बुक समझ लीजिएगा, वीर सिंह चरित्र है, वीर सिंह चरित्र। तो वीर सिंह चरित्र लिखी है। वास्तव में यह दो व्यक्तियों के दरबार में देखे मिलते हैं। तो रामशाह जो हैं, रामशाह के दरबार में भी थे। बाद में जब वीर सिंह देव शासक बनेंगे, याद रखिएगा वीर सिंह देव बुंदेला, ठीक है, क्योंकि हमने वीर सिंह देव बघेल भी पढ़े हैं, तो वीर सिंह देव बुंदेला जो थे उनके दरबार में भी कौन हुआ करते थे, केशव दास हुआ करते थे। तो हमने यहाँ एक चीज समझी कि वास्तविक सत्ता इस समय इंद्रजीत के हाथों पर है जब रामशाह शासक हैं। अब अकबर के बाद उनके पुत्र शासक बनने वाले हैं। अब आप सभी को पता है कि अकबर का विरोध कर रहे थे उनके ही पुत्र जहांगीर, ठीक है। तो अब ए, सलीम सलीम जो है अब उनका विद्रोह कर रहे थे, तो जहांगीर वास्तव में उनका विद्रोह कर रहे थे अपने पिता के विरुद्ध। तो वहीं पर अब जो है जहांगीर जब विद्रोह कर रहे थे अकबर के विरुद्ध, तो उनकी सहायता करने वाले हैं वीर सिंह देव, और वीर सिंह देव जहांगीर की सहायता करेंगे। सहायता कर रहे थे, साथ ही जब Bundelkhand से या मध्य प्रदेश के एरिया से होकर गुजर रहे थे अबुल फजल, तब अबुल फजल से एक छोटा सा युद्ध लड़ते हैं ये, जिसे नरवर का युद्ध कहा जाता है। तो याद रखिएगा, नरवर का युद्ध अबुल फजल और आपके वीर सिंह देव बुंदेला के मध्य लड़ा गया था। तो अब ये सहायता किसकी कर रहे थे? जहांगीर की। अकबर के विरुद्ध जो भी आपका विद्रोह हो रहा था उस विद्रोह पर इनकी सहायता कर रहे थे। साथ ही यहाँ एक शर्त रखी गई कि आपकी सहायता अब हम कर रहे हैं, लेकिन जब आप मुगल सत्ता पर बैठेंगे या दिल्ली की सत्ता पर बैठेंगे तो आप ओरछा के राजा मुझे घोषित करेंगे या ओरछा की गद्दी पर मुझे बैठा लेंगे। इसके बाद हम यहाँ देखते हैं कि अबुल फजल की हत्या ये किसके कहने पर करते हैं? औरंगजेब के कहने पर ही, सॉरी आपके जहांगीर के कहने पर करते हैं। तो जहांगीर विद्रोह कर रहे थे पिता के विरुद्ध और उनके पिता के नवरत्नों में से एक हुआ करते थे अबुल फजल। तो अबुल फजल की हत्या करके वीर सिंह देव बुंदेला जो है वो खास बन जाते हैं जहांगीर के। तो याद रखिएगा यहाँ पर, तो नरवर के युद्ध में इन्होंने किसकी हत्या की थी? अबुल फजल की हत्या की और इसके बाद खास हो गए थे जहांगीर के। जैसे ही जहांगीर दिल्ली की सत्ता पर बैठते हैं उसके बाद अब ओरछा की सत्ता वो किसके हाथों पर सौंपने वाले हैं? वीर सिंह देव के हाथों पर सौंपेंगे। अब वीर सिंह देव को शासक तो बना दिया, लेकिन राम शाह कहाँ जाएं? तो याद रखिएगा जो राम शाह इनके पूर्व, राम शाह जो हैं इनके पूर्व जो शासक थे उनको एक जागीर दे दी जाती है। इनको जागीर दी जाती है बानपुर की जागीर। याद रखिएगा बानपुर जागीर दी जाती है। आगे जाकर के यही जो है चंदेरी बानपुर रियासत कहलाती है। तो याद रखिएगा राम शाह को जागीर दे दी गई है कहाँ की? आपकी बानपुर की। ठीक है, आगे जाकर जब हम पढ़ेंगे आगे आपके चंदेरी बानपुर रियासत तो और डिटेल पर वहां पर बताने वाले हैं। तो समझिएगा कि अब यहाँ पर आपके वीर सिंह देव के शासन काल में ही क्या हुआ, जागीर दे दी गई बानपुर किसको? आपके रामशाह को। और ओरछा की गद्दी पर कौन बैठ गए हैं यहाँ पर? अब आपके वीर सिंह देव बुंदेला बैठ चुके हैं। तो वीर सिंह देव बुंदेला जो है अब गद्दी पर बैठ चुके हैं। अब यदि बात की जाए तो इन्होंने कुछ महत्वपूर्ण निर्माण कार्य करवाए थे कहाँ? ओरछा क्षेत्र में। सबसे पहले इन्होंने यदि बात करें तो एक इंपॉर्टेंट महल है जिसे सतखंडा महल के नाम से जाना जाता है। तो सतखंडा महल जो है उसका निर्माण इन्होंने ही कराया था, वीर सिंह देव बुंदेला ने। साथ ही झांसी का जो किला है, झांसी के किले का निर्माण भी इन्होंने ही कराया था। तो याद रखिएगा झांसी का किला भी किसने बनवाया है? वीर सिंह देव बुंदेला ने बनाया है।
और तो और इन्होंने मध्य प्रदेश के बाहर कुछ मंदिरों का निर्माण कराया, जिसमें एक सबसे महत्वपूर्ण मंदिर है मथुरा का केशव मंदिर। तो मथुरा में इन्होंने एक केशव मंदिर का निर्माण कराया था। और जब जहांगीर का आगमन हुआ कहाँ, ओरछा पर, तो इन्होंने जहांगीर के लिए एक महल बनाया जिसे जहांगीर महल के नाम से जाना जाता है। तो याद रखिएगा, जहांगीर महल का निर्माण भी इन्होंने कराया है। तो दो चार बातें हमने यहाँ बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण देखी कि ये किसकी सहायता करने वाले हैं, जहांगीर की सहायता करेंगे, अबुल फजल की हत्या करेंगे। तीसरी बात, ये है शासक बनेंगे और जागीर किसको दी जाएगी, बानपुर आपके राम शाह जी को। इसके बाद हमने कुछ निर्माण कार्य इनके महत्वपूर्ण देखे, जैसे सतखंडा महल, झांसी का किला, मथुरा में आपका केशव मंदिर और जहांगीर महल इत्यादि निर्माण इन्होंने करवाए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, अब अब यहां समझिएगा कि अब देख रहे हैं हम वीर सिंह देव शासनकाल तो हमने समझ लिया, लेकिन वीर सिंह देव के शासनकाल में दो और रियासतें अस्तित्व में आ जाएंगी। तो वीर सिंह देव के समय पर दो रियासतें अस्तित्व में आई है। पहली रियासत है बानपुर रियासत, क्योंकि बानपुर की पहले जागीर मिली, फिर बाद में यह रियासत बनेगी। तो बानपुर जो है किसको मिला था, राम शाह को प्राप्त हुआ था। किसको प्राप्त हुआ है यहां पर, राम शाह को प्राप्त हुआ। वहीं दूसरी रियासत इस समय अस्तित्व में आएगी, वह थी आपकी दतिया रियासत। दतिया जागीर इनके समय पर ही इनके छठवें पुत्र, सिक्स नंबर के जो पुत्र थे भगवान दास, भगवान दास उनको प्राप्त होने वाली है। ठीक है, तो आगे जाकर दोनों ही रियासतें बनेंगी। शुरुआत में जागीर के रूप में थी। तो वास्तव में वीर सिंह देव बुंदेला जो थे, इनके समय पर ही एक बानपुर रियासत, दूसरी दतिया रियासत अस्तित्व में आने वाली है, जिस पर आगे हम और चर्चा करेंगे। ये इसलिए यहाँ पर बता दिया कि जब हम बानपुर रियासत बताएंगे, समझेंगे, तब वहां पर हमें आसानी होगी। साथ ही जब हम दतिया रियासत पढ़ेंगे तब भी वहां समझने में आसानी होगी, इसलिए हमने यह पहले ही बता दिया। चलिए, तो वीर सिंह देव के बाद इनके पुत्र जुझार सिंह अब अगले शासक बनने वाले हैं। तो अब इनके बाद इनके ज्येष्ठ पुत्र जुझार सिंह शासक बने किसके, ओरछा के। अब इनमें कुछ महत्वपूर्ण बात यह है कि इनके बहुत प्रिय भाई हुआ करते थे, देवतुल्य भाई थे दादा हरदौल। ठीक है, तो हरदौल जी की जो वास्तव में मृत्यु हुई उसका धब्बा किस पर लगा था, जुझार सिंह पर लगा था।
बाबा हरदौल की वर्तमान पे बुंदेलखंड क्षेत्र में लोक नाट्य भी इनके उस पे किए जाते हैं। तो बाबा हरदौल को पूजा जाता है वर्तमान बुंदेलखंड में। तो बाबा हरदौल की मृत्यु पर इनका हाथ माना जाता है। अच्छा, एक कहानी है कि इन्होंने अपने भाई पर शक किया था और अपनी ही पत्नी से कह करके खीर में इन्हें विष देकर के इनकी हत्या करवा दी थी। तो याद रखिएगा कि वीर सिंह देव जो वीर सिंह देव के बाद में आपके शासक बनने वाले हैं जुझार सिंह, और ये अपने ही छोटे भाई की हत्या करवा देंगे जिनका नाम था हरदौल। हरदौल की मृत्यु हो चुकी थी। इसके बाद जो है अब यह आक्रमण करने वाले हैं चौरागढ़ पर, ठीक है। तो इन्होंने एक आक्रमण किया था चौरागढ़ पर, चौरागढ़ पर। और याद होगा यदि मैंने पिछली आपने क्लास देखी हो जब हमने गोंडवाना रियासत पढ़ी थी, तो गोंडवाना रियासत की या गौड़ वंश की ही राजधानी क्या हुआ करती थी? चौरागढ़ हुआ करती थी। और जिस समय इन्होंने आक्रमण किया था चौरागढ़ पर, तब वहां के शासक हुआ करते थे प्रेम शाह। इन्होंने आक्रमण कर दिया प्रेम शाह पर, और प्रेम शाह पर आक्रमण के बाद इनके मध्य युद्ध हुआ और इस युद्ध में प्रेम शाह का देहांत हो गया। प्रेम शाह जो है मुगल दरबार के बहुत खास हुआ करते थे, मुगल बादशाह के बहुत खास थे, ठीक है। अब मुगल बादशाह जो है अब आक्रमण करने सेना भेज देंगे किसके विरुद्ध? आपके जुझार सिंह के विरुद्ध। अब जुझार सिंह को मारने के लिए सेना भेज दी है मुगल दरबार ने। जिस जैसे ही उनको इस बात की जानकारी मिलती है वह जंगलों में भाग जाते हैं और जंगलों में गौड़ इनकी हत्या कर देते हैं, क्योंकि गौड़ों के ही राजा की इन्होंने हत्या की थी। याद होगा वहां हमने पढ़ा था कि प्रेम शाह जो है वहां पर देहांत हो गया था। प्रेम शाह के बाद से उनके पुत्र हृदय शाह ने एक अलग क्षेत्र ढूंढा जिसे अपनी राजधानी और राज्य बनाया, जिसका नाम था रामनगर। ठीक, तो वहां हम चर्चा कर चुके थे सारी बातों पर। तो याद रखिएगा अब यहाँ पर जुझार सिंह की मृत्यु हो चुकी है। अब जुझार सिंह के बाद अब अगले शासक कौन बनेंगे? तो जुझार सिंह के छोटे भाई हुए पहाड़ सिंह। अभी बीच में मैंने बहुत एक जो मैंने बताया ना अभी लोक नाट्य होता है बाबा हरदौल के लिए, तो बाबा हरदौल के लिए जो एक लोकनाट्य मैंने देखा था, तो उसमें एक किरदार जो कर रहे थे पहाड़ सिंह का, वो किरदार मुझे बहुत अच्छा लगा था। उनका एक बहुत अच्छा डायलॉग मुझे अभी भी याद है, तो वो था बुंदेली भाषा में वो बोल रहे थे बार बार कि कोनो ककरा पथरा नो ही पहाड़ आए पहाड़। तो कहा जाता है कि बाबा हरदौल की जो मृत्यु हुई थी, तो बाबा हरदौल की जो हत्या की गई थी उसमें षड्यंत्र किसने रचा था? पहाड़ सिंह ने ही षड्यंत्र रचा था।
तो अब अपन समझते हैं कि जैसे ही जुझार सिंह का देहांत होगा तो पहाड़ सिंह जो भी चौरागढ़ से धन लूटा था, क्योंकि वास्तव उद्देश्य चौरागढ़ पर आक्रमण का यही था कि गौड़ के पास में या गौड़ साम्राज्य के पास में बहुत धन हुआ करता था, तो इन्होंने जितना भी धन लूटा यहाँ से चौरागढ़ से, वह सारा का सारा धन इन्होंने मुगल सत्ता में पहुंचा दिया, मुगल दरबार के पास पहुंचा दिया। अब सारा धन ये किसको दे चुके हैं? मुगल दरबार को दे चुके हैं। और अब जो है मुगल दरबार द्वारा ही पहाड़ सिंह को अगला शासक घोषित कर दिया जाएगा। तो जुझार सिंह के बाद अब अगले शासक कौन बने हैं? पहाड़ सिंह बने हैं। आगे बात करते हैं, पहाड़ सिंह अगले शासक बन गए हैं। कैसे? इन्होंने जो है चौरागढ़ से लूटा हुआ धन जो है किसको पहुंचा दिया था? मुगलों को पहुंचा दिया था, मुगल खजाने में जमा करवा दिया था। तो मुगलों ने ही इनको राजा मान लिया था। अब ज्यादा महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर नहीं है, कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी चीजें हैं वो हम यहाँ समझ लेते हैं, यहाँ से ज्यादा प्रश्न नहीं देखने मिलेंगे। पहाड़ सिंह के बाद उनके ही पुत्र जो है अगले शासक बनने वाले हैं, सुजान सिंह। जब सुजान सिंह शासक बने तो इन्हों इन, ये एक प्रकार से सेनापति के रूप में कार्य कर रहे थे, तो मुगलों के सेनापति यह नियुक्त किए गए, मुगलों के सेनापति के रूप में। कई बार मुगलों ने इन्हें कई अभियान पर भी भेजा। तो मुगलों की तरफ से इन्होंने दो अभियान किए थे, पहला है कश्मीर अभियान और दूसरा है आपका कूच बिहार अभियान। तो दो युद्ध लड़े थे इन्होंने, वो भी मुगलों की तरफ से लड़े थे, क्योंकि ये मुगलों के एक प्रकार से सेनापति के रूप में युद्ध लड़ रहे थे, क्योंकि पिता के समय से ही मुगलों ने इन पर एहसान किया, इनको इनकी रियासत वापस लौटा दी थी। चलिए आगे बात करते हैं, आपके सुजन सिंह के बाद में अब अगले शासक बनने वाले हैं इंद्रमणि सिंह। ठीक है, वास्तव में देखा जाए तो इन्हीं के शासन काल में यदि हम देखते हैं, इनके बाद सॉरी आपके इंद्रजीत के बाद में बनने वाले हैं यशवंत सिंह, और यशवंत सिंह के शासन काल में ही जो है छत्रसाल ने मुगल सत्ता के विरोध में विद्रोह कर दिया था। अब मुगल शासक उस समय कौन हुआ करते थे? औरंगजेब हुआ करते थे। तो औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह करने वाले व्यक्ति कौन है? छत्रसाल है। इन पर भी हम आगे बात करने वाले हैं। इनको केसरी कहा जाता है, मध्य प्रदेश का शिवाजी कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बातें होंगी, वो हम वहां आगे करने वाले हैं जब हम पन्ना रियासत पढ़ेंगे। आगे समझते हैं कि अब जो है यशवंत सिंह के बाद में भगवंत सिंह शासक बनते हैं, लेकिन भगवंत सिंह नाबालिग थे, इसलिए जो है इंद्रमणि सिंह की पत्नी इंद्रमणि सिंह की पत्नी अमर कुमारी कुछ समय के लिए शासन संभालती है। अब अगले शासक पर बात कर लेते हैं। अब अगले इंपॉर्टेंट शासक बनने वाले हैं उदोत सिंह। उदोत सिंह वास्तव में जमींदार प्रताप सिंह के पुत्र हुआ करते थे। ठीक है, यहां पर भगवंत सिंह की कोई संतान नहीं हुई, इसके लिए बाद में शासक किसको बना दिया गया था? उदोत सिंह को बना दिया गया, जो जमींदार प्रताप सिंह के पुत्र हुआ करते थे। इनको गोद लिया गया और गोद लेकर के क्या बना दिया गया था? शासक नियुक्त कर दिया गया था। अब उदोत सिंह के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इनके समय पर भी ही पेशवा, आपके पेशवा विश्वनाथ, बालाजी विश्वनाथ ने इन पर आक्रमण किया, जिसे इन्होंने विफल किया। साथ ही कुछ निर्माण कार्य कलाएं हैं जिसमें ताल तालाब बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे उदोत सागर झील का निर्माण इन्होंने कराया था, बरुआ सागर झील का निर्माण कराया था और एक मंदिर आनंद मंदिर का निर्माण भी इन्होंने ही कराया था। तो तीन महत्वपूर्ण निर्माण हैं। सबसे पहला है उदोत सागर झील, उसके अलावा बरुआ सागर झील और तीसरा है आपका आनंद मंदिर का निर्माण इन्होंने करवाया था। अब उदोत सिंह के बाद जो है देखा जाए उदोत सिंह का युद्ध होगा होलकरों के साथ में, होलकरों के साथ यह युद्ध लड़ेंगे और युद्ध में ही इनका देहांत हो जाएगा या युद्ध में ही इनकी मृत्यु हो जाती है। तो अब उदोत सिंह के बाद अगले शासक कौन बनने वाले हैं? तो बनने वाले हैं पृथ्वी सिंह बनने वाले हैं। यहां से ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। फिर समझ लीजिए पृथ्वी सिंह के बाद में आपके सावंत सिंह बनने वाले हैं और सावंत सिंह के बाद हितय सिंह। और अब महत्वपूर्ण शासक जो बने हैं वो है विक्रमजीत सिंह। विक्रमजीत सिंह महत्वपूर्ण इसलिए हैं क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छे निर्माण कार्य कराए हैं और तो और अब पहली बार ओरछा की राजधानी परिवर्तित होने वाली है। अभी तक ओरछा ओरछा की राजधानी ओरछा ही थी, यानी ओरछा रियासत की राजधानी क्या थी? ओरछा ही थी। लेकिन अब राजधानी परिवर्तित होगी और यह राजधानी होने वाली है आपकी टीकमगढ़। वास्तव में यह टेहरी नामक क्षेत्र था। टेहरी का नाम इन्होंने बदलकर टीकमगढ़ रखा कृष्ण जी के नाम अर्थात टीकम जी के नाम पर। तो टीकम जी के नाम पर इन्होंने टेहरी का नाम रखा, ठीक है, और टीकमगढ़ को अपनी अब राजधानी बनाने वाले हैं। तो राजधानी जो है, राजधानी अब ओरछा से ओरछा से कहां जाने वाली है? टीकमगढ़ जाने वाली है। और इसे कौन लेकर गए थे? इसको लेकर गए हैं विक्रमजीत सिंह। तो विक्रमजीत सिंह ने राजधानी परिवर्तन की थी, ओरछा से टीकमगढ़ लेकर गए। साथ ही इनके कुछ बहुत महत्वपूर्ण निर्माण कार्य हैं, जैसे कि आपका बलदेवगढ़ दुर्ग बनवाया था, बलदाऊ का मंदिर बनवाया था, टीकमगढ़ में एक नजर बाग नामक क्षेत्र बनवाया था, साथ ही इन्होंने जानकी बाग बनवाया था और तो और इन्होंने जुगल निवास पैलेस का निर्माण भी करवाया था। तो यहाँ निर्माण बहुत महत्वपूर्ण है इनके। फिर से समझिएगा, पहले राजधानी इन्होंने ओरछा से टीकमगढ़ करी, किसके नाम पर टीकमगढ़ नाम रखा? इन्होंने कृष्ण जी अर्थात टीकम जी के नाम पर नाम टीकमगढ़ रखा। निर्माण में सबसे पहले इन्होंने एक आपके बलदेवगढ़ दुर्ग बनवाया, बलदेव जी का मंदिर बनवाया, साथ ही टीकमगढ़ में नजरबाग बनवाया था और इन्होंने जानकी बाग और जुगल निवास पैलेस, ठीक है, तो जुगल निवास पैलेस नामक एक पैलेस का निर्माण भी कराया था।
और इसी समय राजनीतिक परिवर्तन देखने मिल रहे थे मध्य प्रदेश में। लगभग लगभग देखा जाए तो अब अंग्रेजों का शासन या अंग्रेजों की सत्ता जो है विस्तृत होती जा रही थी। तो इन्होंने अंग्रेजों से सहायक संधि कर ली और सहायक संधि के बाद अब जो है यह अंग्रेजों के अधीन आ गए थे। तो कुछ महत्वपूर्ण बातें देखिए, अंग्रेजों के अधीन आ चुके हैं सहायक संधि से, राजधानी परिवर्तन करी है और साथ ही कुछ महत्वपूर्ण निर्माण कार्य करवाए हैं, जैसे बलदेव मंदिर हो गया, जानकी मंदिर हो गया, जानकी बाग हो गया, जुगल निवास पैलेस हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से कुछ महत्वपूर्ण निर्माण कार्य इन्होंने करवाए थे। इनके बाद महत्वपूर्ण शासक हैं धर्मपाल। धर्मपाल सिंह जो है इन्होंने पिंडारियों के दमन में, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है याद रखिएगा कि पिंडारियों के दमन में इन्होंने लॉर्ड हेस्टिंग की सहायता की थी। तो जब लॉर्ड हेस्टिंग मध्य प्रदेश आए, यह किसका दमन करना चाहते थे, पिंडारियों को खत्म करना चाहते थे, तो लॉर्ड हेस्टिंग की सहायता इन्होंने की थी पिंडारियों का दमन करने में। साथ ही यदि हम बात करते हैं कि इनकी तीन रानियां थीं, लड़ई रानी, गरई रानी और आपकी नरई रानी, ठीक है। तो लड़ई रानी, गरई रानी और हरई रानी नामक तीन रानियां हुई। लेकिन लास्ट लास्ट में जब आपके धर्मपाल जी का स्वास्थ्य खराब रहने लगा, फिर उनका देहांत हो गया, तो सत्ता जो है लड़ई रानी सरकार के हाथों पर आई और उसी समय इनके ही समकालीन झांसी की सत्ता किसके हाथों पर आने वाली है, रानी लक्ष्मीबाई के हाथों पर। झांसी पर रानी लक्ष्मीबाई की सत्ता कब से आ गई थी, 1853 से इनके हाथों पर सत्ता आ चुकी थी। तो रानी लक्ष्मीबाई यहाँ की शासिका थी। रानी लक्ष्मीबाई जब शासिका बनी तो उन पर आक्रमण के लिए आक्रमण के लिए लड़ई रानी सरकार ने इनके सेनापति नित्य खां को भेजा। यहाँ पर नित्य खां को आक्रमण के लिए भेजा। नित्य खां ने रानी लक्ष्मीबाई पर आक्रमण किया और कहा जाता है लगभग इन्होंने दो बार जो है इन पर आक्रमण किया था और दोनों बार दोनों बार रानी लक्ष्मीबाई ने इनको पराजित किया था। अब नित्य खां इनसे पराजित होने वाला है और पराजित होकर के ये कुछ दिनों के लिए इंदौर भाग जाएगा। तो कुछ समय तक ये इंदौर में प्रवास करेंगे। लेकिन जब रानी लक्ष्मीबाई अठारह की क्रांति कहां से करने वाली हैं, ग्वालियर से करने वाली हैं। जब ग्वालियर से अठारह की क्रांति करने वाली हैं तो जब क्रांति का दमन करने के लिए अंग्रेज आने वाले हैं ग्वालियर, ठीक है, तो उनकी सहायता कौन करेंगे, नित्य खां अंग्रेजों की यहाँ पर सहायता करने वाले हैं। तो याद रखिएगा, ओरछा की तरफ से सेनापति के रूप में आपके नित्य खां ने दो बार आक्रमण किया था रानी लक्ष्मीबाई पर और रानी लक्ष्मीबाई ने इनको दो बार पराजित किया था। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई पर बहुत अच्छी कविता लिखी है जिसको सुनकर के हमेशा ओज आ जाती है कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। सभी ने सुना होगा ये, ठीक है। तो यदि हम बात करते हैं तो नित्य खां ने इन पर दो बार आक्रमण किया था, दो बार आक्रमण किया रानी लक्ष्मीबाई पर और दोनों बार वह विफल रहे थे। बाद में जो है अंग्रेजों की सहायता करने वाले हैं नित्य खां। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, अगली रियासत हम पढ़ते हैं अब यहाँ पर पन्ना रियासत। अब पन्ना रियासत की यदि हम बात करते हैं तो पन्ना रियासत में सबसे पहले परिचय के रूप में जान लेते हैं कि हम यहाँ पर जो है पन्ना रियासत का उदय कैसे होने वाला है और कौन करने वाले हैं, किसके वंशज हैं। तो हमने ये देखा कि जो ओरछा रियासत थी तो ओरछा रियासत के संस्थापक हुए रुद्र प्रताप बुंदेला या रुद्र प्रताप सिंह बुंदेला। उनके ही पुत्र हुए, उनके तृतीय पुत्र हुए उदात जीत सिंह, उनके पौत्र हो गए, ठीक है। पौत्र मतलब समझते हैं आप सभी, है ना, पोते होने वाले हैं चंपत राय जी। अब चंपत राय जो थे इनको पन इनको जो है जागीर प्राप्त हुई थी कहां से? ओरछा रियासत से ही यह जागीर थी मऊ महोपानी, ठीक है, मऊ महोनी, महू महोनी की इनको जागीर प्राप्त हुई थी, ठीक है। तो शुरुआत में यह जागीरदार के रूप में यहाँ शासन कर रहे थे। तो संस्थापक यहाँ पर जो है वास्तव में यदि हम बात करते हैं तो पन्ना के संस्थापक जो हैं यहाँ पर चंपत राय जी माने जाते हैं। लेकिन वास्तविक संस्थापक की जब हम बात करते हैं, वास्तविक संस्थापक की बात करते हैं तो चंपत राय के पुत्र राजा छत्रसाल, राजा छत्रसाल जो हैं वो वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं पन्ना रियासत के। तो इनको जो है ओरछा से कौन सी रियासत मिली थी? महू महू महोनी की इनको यहाँ पर रियासत प्राप्त हुई थी, ठीक है। जय हिंद। चलिए अब आगे चलते हैं, आगे समझते हैं चीजों को। तो हमने यहाँ पर देखा कि महू महोनी की इनको जागीर प्राप्त हुई है और संस्थापक कौन माने जाते हैं? चंपत राय जी माने जाते हैं। वहीं वास्तविक संस्थापक की हमने बात की, वास्तविक संस्थापक की जब हम बात कर रहे हैं तो वास्तविक संस्थापक कौन है? राजा छत्रसाल यहां से माने जाते हैं। अब अगले शासक बनने वाले हैं चंपत राय के पुत्र राजा छत्रसाल, जो वास्तविक संस्थापक हैं, इन पर बात कर लेते हैं। तो चंपत राय जी जो हैं, चंपत राय जी के मित्र हुए, चंपत राय जी के पहले हम पुत्र समझ लेते हैं, इनके पुत्र हुए कौन? राजा छत्रसाल।
राजा छत्रसाल साथ ही चंपत राय जी के मित्र हुआ करते थे, इनके मित्र हुए राजा जयसिंह। तो जो सवाई राजा जयसिंह थे वह उस समय पर मुगलों के प्रमुख सेनापति के रूप में भी थे। तो याद रखिएगा, मुगलों के प्रमुख सेनापति भी थे। तो अब छत्रसाल जी को समझिएगा, छत्रसाल जी को चंपत राय किसके पास भेजने वाले हैं? वो भेजने वाले हैं राजा जयसिंह के पास में कि जाओ बेटा और राजा जयसिंह से युद्ध कौशल सीख कर आओ। तो याद रखिएगा, युद्ध कौशल के गुरु किसके? छत्रसाल जी के कौन माने जाते हैं? राजा जयसिंह माने जाते हैं। तो इनके युद्ध कौशल के, याद रखिएगा, युद्ध कौशल के, युद्ध कौशल के गुरु माने जाते हैं राजा जयसिंह। राजा जयसिंह जो है इनके युद्ध गुरु माने जाते हैं। युद्ध कौशल इन्होंने ही सिखाया था इनको। साथ ही उसी समय पर जब मुगलों की सेना के सेनापति हुआ करते थे, तो अब राजा जयसिंह को दक्षिण अभियान का बीड़ा दिया जाएगा। तो अब दक्षिण अभियान पर कौन जाने वाले हैं? राजा जयसिंह। तो वह अपने साथ में छत्रसाल जी को भी लेकर जाते हैं। तो इनको पहली बार, याद रखिएगा, प्रथम बार, यहां से बहुत क्वेश्चन बनेंगे राजा छत्रसाल से, ध्यान से पढ़िएगा इसे। तो प्रथम बार जो है इन्हें युद्ध कौशल या युद्ध कौशल दिखाने का मौका कब मिला था? युद्ध कौशल दिखाने का मौका इनको पहली बार मौका मिला था कब? जब दक्षिण अभियान हुआ था, दक्षिण अभियान में। और उसके सेनापति कौन हुआ करते थे? तो राजा जयसिंह ही इसके सेनापति हुआ करते थे। तो पहली बार इनको अपना युद्ध कौशल दिखाने का अवसर मिलता है कहाँ? दक्षिण अभियान में। इसके बाद एक और महत्वपूर्ण बात समझ लेते हैं, अभी समझते हैं आगे। अब माता-पिता का नाम और जन्म और जान लेते हैं कि यदि देखा जाए तो इनका जन्म हुआ था 4 मई उन्नीस सौ उनचास को, और साथ ही कहाँ हुआ था? पहाड़ी ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम समझ चुके हैं कि चंपत राय पिता का नाम और माता का नाम था लाल कुंवारी। इसके अलावा इन्हें दो टाइटल दिए गए हैं। पहला टाइटल है इनका केसरी और दूसरा टाइटल है इनका bundelkhand के शिवाजी। कई जगहों पर मध्य प्रदेश के शिवाजी भी कहा गया है इनको, तो याद रखिएगा bundelkhand या मध्य प्रदेश के शिवाजी किसे कहा जाता है? राजा छत्रसाल को कहा जाता है। ठीक है, साथ ही इनको एक और उपाधि मिली है, केसरी की उपाधि इनको प्राप्त हुई थी। साथ ही अब यदि बात करें कि पहला, पहली बार यह सेनापति के रूप में कब काम करने वाले हैं, तो ये मुगलों की सेना का नेतृत्व कर रहे थे जब मुगल की सेना ने आपके छिंदवाड़ा के देवगढ़ के गौड़ शासक पर आक्रमण किया। तो इस युद्ध को बीजापुर युद्ध कहा जाता है।
तो वास्तव में छत्रसाल इनकी क्या कर रहे थे, सेनापति थे, नेतृत्व कर रहे थे सेना का, और वह देवगढ़ के जो गौण शासक थे इनको पराजित करने वाले हैं। अब इनको पराजित तो कर दिया, लेकिन मुगलों द्वारा इनको बिल्कुल भी श्रेय नहीं दिया गया। उल्टा यह कहा गया कि मुगल सेना में इतना सामर्थ्य है, जहां भी शाही सेना पहुंच जाती है वह स्वयं क्षेत्र किसके सामने झुक जाता है, मुगल सेना के सामने झुक जाता है। सब लोग सरेंडर कर देते हैं, लोग हार जाते हैं, हमारी सेना में ही इतना सामर्थ्य है। तो सेनापति को यहाँ पर बिल्कुल भी श्रेय नहीं दिया गया। इस इस वाक्य के बाद जो है अब छत्रसाल मुगल सेना को त्यागने वाले हैं और त्याग करके मध्य प्रदेश पन्ना लौटेंगे और लौट करके अब विद्रोह करेंगे औरंगजेब के विरुद्ध। यह शिवाजी से ही मुलाकात करते हैं और अब जो है शिवाजी की जो सोच थी उसके साथ जुड़ जाते हैं और अब औरंगजेब के विरुद्ध यह विद्रोह करने वाले हैं। तो इन्होंने मध्य प्रदेश से विद्रोह किया था, ठीक है। मुगल सेना ने कई बार इन पर आक्रमण भी किया, लेकिन यह छापामार पद्धति यानी कि गोरिल्ला पद्धति में बहुत ज्यादा निपुण थे। अब यह गोरिल्ला पद्धति या छापामार पद्धति क्या होती है उसको समझ लेते हैं कि जब सेना आक्रमण करे तो जंगलों में छिप जाना, जो जंगल इनके नॉन होते थे या जिसके बारे में बहुत जानकारी हुआ करती थी, लेकिन जैसे ही सेना जो आक्रमण की है हम पर वो थोड़ा सा पीछे हटती है, ऐसा होती तो उस पर फिर से आक्रमण कर देना, तो इसे छापा मार पद्धति या गोरिल्ला पद्धति भी कहते हैं। तो इन्होंने छापा मार और गोरिल्ला पद्धति से युद्ध लड़ा अंग्रेज सॉरी मुगलों से, और उनकी सेनाओं को पराजित भी किया। साथ ही अब इनको जो है मुगल प्रारंभ में राजा नहीं मान रहे थे, लेकिन बाद में एक अभियान था बसिया युद्ध या बसिया अभियान, उसके बाद मुगलों ने इनको राजा की मान्यता दे दी थी। अब महत्वपूर्ण बात यह है कि इन्होंने अपनी राजधानी किसको बनाया, तो इन्होंने पन्ना को ही अपनी राजधानी बनाया था और यह बनाया था आपके 1678 में, है ना, 1678 में इन्होंने राजधानी बनाया। अब राज्याभिषेक से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन्होंने अपना राज्याभिषेक कब करवाया था, तो इनके गुरु, ठीक है, योगी नाथ प्राणनाथ के कहने पर, योगी योगी थे, है ना, तो योगी राज प्राणनाथ के कहने पर इन्होंने अपने राज्याभिषेक करवाया था 1687 पर। देखिएगा थोड़ा सा याद रखने लायक डेट है, याद रखिएगा। तो सबसे पहले हम राजधानी समझते हैं। तो राजधानी इन्होंने अपनी पन्ना बनाई थी और राजधानी बनाई कब है, 1678 में, ठीक है। और राज्याभिषेक जो होगा, जो राज्याभिषेक हुआ वो राज्याभिषेक कब हुआ, 1687 पे। लास्ट के जो वर्ड है वो बस चेंज करना है, सेवन एट यहाँ पर, और यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर सिक्स सेवन एट, सबसे पहले राजधानी बनाया सिक्स सेवन एट, और यहीं पे याद कर लीजिए आप कि लास्ट वाले वर्ड है उसको चेंज कर दीजिए, इंटरचेंज कर दीजिए, तो एट सेवन। तो यहाँ पर आपका 1687 में इन्होंने अपना राज्याभिषेक करवाया था, किसके कहने पर, योगी राज प्राणनाथ के कहने पर इन्होंने अपना राज्याभिषेक कराया था।
साथ ही यदि हम बात करें कि यह स्वयं एक कवि थे और साहित्यकारों को इन्होंने अपने दरबार में जो है एक महत्वपूर्ण स्थान देकर रखा था। तो तीन महत्वपूर्ण कवि इनके दरबार में हुए। पहले थे भूषण। पहले कौन है? भूषण है, जिन्होंने क्या लिखा? छत्रसाल दशक लिखा। तो याद रखिएगा भूषण जो है इन्होंने क्या लिखा? छत्रसाल दशक लिखा। वहीं एक और हैं लाल कवि, और तीसरे जो हैं वो हैं आपके हंसराज। तो बख्शी हंसराज जो है ये भी इनके दरबारी कवि हुए। भूषण ने और भी कुछ ग्रंथ लिखे हैं, जैसे भूषण उल्लास, भूषण हजारा। तो ऐसे जो ग्रंथ हैं उनको किसने लिखा है? भूषण ने। वो किसके दरबार में थे? राजा छत्रसाल के दरबार में थे। और इन्होंने यहाँ पर छत्रसाल दशक भी लिखा था। साथ ही बख्शी हंसराज भी इनके दरबार में थे और लाल कवि भी इनके दरबार में थे। इसके साथ ही यदि हम कुछ बात करते हैं यहाँ पर कि कुछ निर्माण कार्य भी इन्होंने करवाए थे, तो याद रखिएगा राजा छत्रसाल ने सबसे पहले आपका एक नगर बसाया था छतरपुर। छतरपुर जो नगर है वो किसने बसाया है? वो नगर बसाया था राजा छत्रसाल ने। साथ ही एक महल बनवाया था धुबेला महल। तो याद रखिएगा धुबेला महल जो है उसका निर्माण भी राजा छत्रसाल करवाने वाले हैं। और एक और महत्वपूर्ण निर्माण है, समझिएगा, ठीक है, मस्तानी महल। मस्तानी महल जो है वह मस्तानी महल जो है उसका निर्माण भी किसने कराया था? राजा छत्रसाल ने ही इसका निर्माण कराया था। तो याद रखिएगा राजा छत्रसाल ने मस्तानी महल बनवाया है, ये आपके धुबेला महल के पास में ही है। तो धुबेला महल और साथ में आपका मस्तानी महल दो महत्वपूर्ण निर्माण कराए थे। अब वास्तव में जो मस्तानी महल है वह किस लिए निर्माण कराया था? तो राजा छत्रसाल की जो बेटी है उनका नाम मस्तानी हुआ, उनके नाम पर ही इन्होंने मस्तानी महल का निर्माण कराया था। अब होता यह है कि इन पर एक आक्रमण होने वाला है, ठीक है, याद रखिएगा उन पर एक आक्रमण होने वाला है मोहम्मद खां बं, बंग, बंगस। मोहम्मद खां बंगस जो है इन पर आक्रमण करने वाले हैं, ठीक है। अब इनके मध्य युद्ध होने वाला है। उसी समय पर अब इनकी सहायता करने पहुंचने वाले हैं कौन? यहां पर पेशवा बाजीराव प्रथम। पेशवा बाजीराव प्रथम जो है इनकी सहायता के लिए यहाँ पहुंचने वाले हैं, ठीक। और ये दोनों सेना यानी कि आपकी पन्ना की सेना और दूसरा पेशवा की सेना मिलकर के अब मोहम्मद खां बंगस को पराजित करने वाली है, ठीक। इसी दौरान जब इसे पराजित करने आए थे तभी पेशवा बाजीराव जो हैं वो कहाँ पर पहुंचते हैं? मस्तानी महल पहुंचते हैं और इसी मस्तानी महल में उन्होंने विवाह किया था मस्तानी से। आपने मूवी तो देखी होगी, बाजीराव मस्तानी, ठीक है। तो याद रखिएगा, मस्तानी महल और साथ ही धुबेला महल का निर्माण किसने कराया है? राजा छत्रसाल ने कराया है, ठीक है। चलिए, thank you so much, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपके सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो जल्दी से फटाफट जो है लिंक को अपने स्टेटस पर लगा लीजिए, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों को जो है इस क्लास का लाभ मिल सके, ठीक है। तो जल्दी जल्दी छात्रों अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर क्लास की लिंक लगा लीजिए। चलिए, thank you so much आप सभी के प्यार और दुलार के लिए। इसके पहले भी आपसे मुझे बहुत प्रेम मिला है। मेरी मध्य प्रदेश के इतिहास पर जब पहली किताब आई, लगभग डेढ़ वर्ष पहले मध्य प्रदेश के इतिहास पर मैंने एक किताब लिखी, उस किताब पर भी आप सभी ने मुझे बहुत प्यार दिया। वह किताब वर्तमान पे अच्छी सेलिंग हुई उसकी। अब बहुत जल्द मैं उसका सेकंड एडिशन भी लाने वाला हूं। तो मध्य प्रदेश के इतिहास पर पीएससी सिलेबस से ओरिएंटेड पहली किताब मैं ही लेकर आया था और उस पर आप सभी ने बहुत प्यार और अपना सहयोग दिया था, उसके लिए भी मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ। चलिए विद्यार्थियों, तो अब आगे बढ़ते हैं, विषय को आगे बढ़ाते हैं। तो राजा छत्रसाल जो हैं, जब छत्रसाल जी का देहांत हुआ, अच्छा एक बार फिर रिवाइज करते हैं फटाक से कि राजा छत्रसाल जो हैं वो क्या, इनका किसका उपाधि क्या थी इनकी? केसरी और bundelkhand के शिवाजी। इनका जन्म कहाँ हुआ था? पहाड़ी ग्राम में। पिता थे चंपत राय और माता है लाल कुंवारी जी, ठीक है। इसके अलावा इनको युद्ध कौशल किसने सिखाया था, वो भी हमने बात की अभी कि राजा जय सिंह ने इनको युद्ध कौशल सिखाया था। पहली बार ये युद्ध कब लड़ने वाले हैं या युद्ध कौशल कब दिखाएंगे? तो यह पहली बार युद्ध कौशल दिखाने पहुंचे दक्षिण अभियान पर, जिसके सेनापति कौन हुए? आपके महाराजा जयसिंह हुए। पहली, इसके बाद जब बीजापुर युद्ध हुआ तो बीजापुर युद्ध में इनको अंग्रेज मुगलों द्वारा श्रेय नहीं दिया गया और इन्होंने मुगल सेना को त्याग दिया और पन्ना पहुंच करके औरंगजेब के विरुद्ध इन्होंने विद्रोह किया। इसके बाद जो है बसिया युद्ध के बाद में मुगलों ने इनको राजा मान लिया था। इसके बाद हमने समझा कि इन्होंने अपनी राजधानी 1678 में बनाया और राज्याभिषेक कब करवाया? 1687 में इन्होंने अपना राज्याभिषेक कराया। इन्होंने एक नगर बसाया जिसका नाम है छतरपुर नामक नगर बसाया था। साथ ही इन्होंने दो निर्माण महत्वपूर्ण हैं, धुबेला और साथ ही मस्तानी। और साथ ही हमने देखा कि पेशवा बाजीराव की सहायता से मोहम्मद खां बंगश को पराजित किया है। तीन महत्वपूर्ण कवि हैं, भूषण, लाल कवि और बक्सी हंसराज इनके दरबारी कवि हुए। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगले शासक के बारे में पढ़ने के पहले हम ये समझते हैं कि जैसे ही छत्रसाल का अब देहांत होगा तो जो पन्ना रियासत थी वह तीन भागों में विभक्त कर दी जाएगी। तो याद रखिएगा, अब पन्ना रियासत तीन भागों में विभक्त हुई। पहला भाग जो है पन्ना वाला, वो मिलने वाला है हृदय शाह को।
वहीं दूसरा भाग जो है वो जगत राज को मिलने वाला है। कौन सा वाला? जैतपुर वाला। और तीसरा भाग जो है पेशवा बाजीराव को मिलेगा। कौन सा वाला? कालपी वाला। याद रखिएगा कौन है ये, दामाद भी हैं उनके। तो ये बाजीराव जी को जो है आपका कुछ क्षेत्र मिलने वाला है। कौन सा वाला? कालपी वाला। वहीं जैतपुर वाला जगतराज को मिला और पन्ना वाला किसको मिला है? हृदय शाह को। तो अब पन्ना के अगले शासक, देखिए अब यहां से एक नई रियासत अस्तित्व में आ चुकी है, जो कौन सी है आपकी? जैतपुर रियासत। ठीक है, तो इसको ही पढ़ने वाले हैं हम। जैतपुर रियासत के एक महत्वपूर्ण राजा होंगे जिनके बारे में हम पढ़ेंगे आगे जाकर के, वो थे आपके राजा परीक्षत, है ना। तो परिषद हम पढ़ेंगे आगे जाकर के, बहुत महत्वपूर्ण है वो। तो यहां पर ये समझते हैं कि अब अगले शासक कौन बन गए हैं? हृदय शाह यहाँ पर अगले शासक बने। हृदय शाह के बाद बनने वाले हैं किशोर सिंह। किशोर सिंह के समय की एक ही बात महत्वपूर्ण है कि इन्होंने अंग्रेजों से संधि कर ली थी और पन्ना रियासत इसके बाद अंग्रेजों के अधीन आ गई थी। तो कंपनी सरकार से संधि किसने की थी? किशोर सिंह ने। कब की थी? 1807 में। आगे बढ़ते हैं। अब किशोर सिंह के बाद अब अगले शासक बनने वाले हैं हरिवंश राय। तो हरिवंश राय जो है अगले शासक बने और इनकी एक ही बात महत्वपूर्ण है कि पन्ना रियासत की अर्थव्यवस्था को अच्छा करने में इन्होंने बहुत योगदान दिया था। इसके बाद अगले शासक बनने वाले हैं नरपति शाह, नरपति सिंह। तो नरपति सिंह के बारे में एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, उस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने अंग्रेजों की सहायता की थी। तो अंग्रेजों की सहायता कौन करने वाले हैं? आपके नरपति सिंह करेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दमन करने के लिए। और बेटा क्लास की जो पीडीएफ है जो मैं पढ़ा रहा हूं, ये पीपीटी की ही पीडीएफ जो है आपको अभियान चैनल पर मिल जाएगी, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अगली रियासत है जैतपुर रियासत। अभी हमने देखा था कि राजा छत्रसाल के बाद में आपकी रियासत जो है दो भागों में, तीन भागों में बढ़ गई थी। पहला कालपी वाला जो क्षेत्र है वो हमने देखा किसको मिला है? पेशवा बाजीराव को मिला है। दूसरा हमने देखा पन्ना वाला हृदय शाह को, और जगत राज को कौन सा मिला? जैतपुर क्षेत्र मिला। तो जैतपुर क्षेत्र किसको मिलने वाला है? जगत राज को प्राप्त होने वाला है। ठीक है, जगत राज के बाद में इंपॉर्टेंट शासक है यहाँ पे केसरी सिंह शासक बनेंगे। इनके शासनकाल में बांदा के दोनों भाई मोहम्मद शाह और बहादुर शाह इन पर लगातार आक्रमण कर रहे थे और इनके आक्रमणों से बचने के लिए इनको अब अंग्रेजों से संधि करनी पड़ी। तो अंग्रेजों से सुरक्षात्मक संधि कौन करने वाले हैं? यहाँ केसरी सिंह करने वाले हैं। ठीक है, ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है, बस याद रखिएगा कि आपके जैतपुर रियासत के संस्थापक कौन हैं, तो याद रखिएगा इनके संस्थापक हैं।
इनके संस्थापक कौन माने जाते हैं? जगत राज माने जाते हैं। और जगत राज को कब प्राप्त हुआ ये? ये जगत राज को प्राप्त होने वाला है कब? छत्रसाल की मृत्यु के पश्चात। तो जगत राज इसके क्या माने जाते हैं? संस्थापक माने जाते हैं। इसके अलावा अगली बात करते हैं राजा परीक्षित, यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है, बात याद रखिएगा। अब यहाँ समझ लेते हैं क्यों इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर एक विद्रोह होने वाला है जो मध्य प्रदेश का पहला विद्रोह माना जाता है, बुंदेला विद्रोह। बुंदेला विद्रोह, जो ये बुंदेला विद्रोह था, ये मध्य प्रदेश का पहला विद्रोह था जिसमें राजे रजवाड़े और जितने भी जमींदार जगीदार हैं वह एक साथ मिलकर के अंग्रेजों के विरुद्ध अब यहाँ पर कमान संभालने वाले हैं। तो याद रखिएगा कि जो बुंदेला विद्रोह हुआ, इसको वास्तव में बुंदेला विद्रोह इसलिए कहा जाता है कि यह मोस्टली कहाँ पर बुंदेलखंड क्षेत्र में इसका ज़्यादा विस्तार देखने मिलता है, इसलिए इसे बुंदेला विद्रोह कहा जाता है। और कब हुआ यह? 1842 में। और इस विद्रोह के सूत्रपात, इस विद्रोह के सूत्रपात जो है राजा परीक्षित ही माने जाते हैं, ठीक है। तो राजा परीक्षित जो हैं, तो राजा परीक्षित जो हैं यही क्या माने जाते हैं, इसके सूत्रपात या सूत्र संचालक माने जाते हैं। राजा ने यहाँ पर एक मेले का आयोजन किया था, उस मेले का नाम था कौन सा? बुढ़वा मंगल मेला। तो याद रखिएगा एक मेला आयोजन किया था, बुढ़वा मंगल मेला। बुढ़वा मंगल मेला जो है उसका आयोजन किया था। वास्तव में देखने में तो यह धार्मिक आयोजन था, धार्मिक मेला था, लेकिन इन्होंने जितने भी जमींदार और जगीदार थे उन सभी को इनवाइट किया बुढ़वा मंगल मेला में, और यहाँ पर ही पृष्ठभूमि बनाई गई थी कि बुंदेला विद्रोह किया जाएगा। अब आप सभी को एक बात बता दूं कि बुंदेला विद्रोह स्टार्ट करने की तिथि जो है इस टाइम पर ही क्यों चुनी गई, क्यों चुना गया कि 1842 में ही क्यों करना है? क्योंकि अंग्रेजों की सेना थोड़ा इस टाइम पे व्यस्त थी, क्योंकि एक महत्वपूर्ण युद्ध अंग्रेजों का चल रहा था। 1939 में इनका अंग्रेजों से एक युद्ध हुआ, आपका अफगान युद्ध। अफगान युद्ध में इनकी सेना व्यस्त नहीं थी, इवन ब्रिटिशर्स इसमें क्या हो गए थे, हार गए थे। अब इसमें हार मिलने के कारण जो है इनको लगा कि अब जो है अगर हम एकजुट होकर के अंग्रेजों के विरुद्ध खड़े होते हैं तो हम क्या कर सकते हैं, विद्रोह को संपन्न कर सकते हैं और स्वतंत्र राजा बन सकते हैं। तो इसलिए बुंदेला विद्रोह किया गया। इसके अलावा दो महत्वपूर्ण व्यक्ति यहाँ मैं और बता देता हूं उनके नाम, आगे भी उनके नाम आने वाले हैं, क्योंकि एक है यहाँ पर आपके हीरापुर के हृदय शाह, हीरापुर के हृदय शाह, हीरापुर के जमींदार हुआ करते थे ये, ठीक है। और मधुकर शाह और गणेश जू, मधुकर शाह और इनके भाई थे गणेश जू।
इन लोगों ने मुख्यतः जो है तीन लोग थे महत्वपूर्ण, जिसमें हम बात करते हैं कौन? राजा परीक्षित, इसके बाद आपका हृदय शाह और दूसरा मधुकर शाह और गणेश जू। ये जो है क्या करने वाले हैं, विद्रोह करने वाले हैं 1842 के विद्रोह में। इनकी बात आगे आने वाली है, इसलिए मैं थोड़ा यहाँ पर बता दिया आपको। तो याद रखिएगा, सूत्र संचालक कौन माने जाते हैं बुंदेला विद्रोह के? वो माने जाते हैं राजा परिषद माने जाते हैं, ठीक है। लेकिन हुआ ये कि राजा परिषद ने विद्रोह तो किया, लेकिन जो आसपास के राजा और जमींदार इनकी सहायता करने वाले थे, जिसमें से रतन सिंह भी एक थे, ठीक है। तो आपके चरखारी रियासत के रतन सिंह इनकी सहायता करने वाले थे, लेकिन ऐन मौके पर जब स्लीमन ने इन पर आक्रमण किया तब उन्होंने सहायता नहीं की, तब इनको जैतपुर छोड़ करके भागना पड़ गया और कुछ समय तक यह जंगलों में रहे। अब इनके लिए दो मत माने जाते हैं। एक मत के अनुसार इन्होंने क्या किया, आत्मसमर्पण कर दिया था अंग्रेजों के समक्ष, और अंग्रेजों ने इनको जो है कुछ पेंशन देना प्रारंभ कर दिया था। लेकिन एक मत के अनुसार ये माना जाता है कि इनका जो है जंगलों में जब ये घूम रहे थे तो छल से अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर लिया था इन्हें और गिरफ्तार करके इनकी हत्या कर दी थी। तो दो मत माने जाते हैं, दो मत इतिहासकारों का मानना है कि इस इस प्रकार से इनका देहांत हुआ था। साथ ही यदि हम बात की जाए, इन्होंने दो युद्ध लड़े अंग्रेजों से, एक था बिलग्राम का युद्ध और दूसरा है पनवाड़ी का युद्ध। इन दोनों युद्धों में इन्होंने अंग्रेजों को पराजित किया था और अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कर रहे थे स्लीमन, ठीक है। अब ये सारी चीजें जब हम आंदोलन पढ़ेंगे तब भी हम देखेंगे। बुंदेला विद्रोह बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न पूछा जा चुका है बेटा, ठीक है। तो बुंदेला विद्रोह प्रीलिम्स में पहले भी क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए मैं बता दूं कि इसके सूत्र संचालक कौन माने जाते हैं, राजा परिषद माने जाते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, आगे समझते हैं यहाँ पर हम कि अब जो है चंदेरी बानपुर रियासत की बात कर लेते हैं हम। चंदेरी बानपुर रियासत जो है हमने उसी समय बताया था कि अब ओरछा के जो राजा हैं, ओरछा नरेश कौन बना दिए गए थे, वीर सिंह देव बना दिए गए थे। तो वीर सिंह देव अब शासक बन चुके हैं। तो अब क्योंकि वीर सिंह देव के पहले शासक कौन हुआ करते थे, पहले शासक हुआ करते थे राम शाह, जो कि मधुकर शाह के पुत्र थे। तो राम शाह को कहां भेजा जाए, तो राम शाह ऑलरेडी यहां पहले शासक थे, तो इनको हटाया गया ओरछा से, और हटा करके कौन बने थे, वीर सिंह देव। अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा, तो हमने यहां समझेंगे अब इनको जागीर देंगे। तो कहां की जागीर मिलने वाली है, तो इनको जागीर मिलने वाली है बानपुर की। कहां की मिलेगी जागीर, बानपुर की जागीर मिलेगी। और ये अपनी राजधानी भी किसको बनाने वाले हैं विद्यार्थियों, ये अपनी राजधानी बनाने वाले हैं बेटा बानपुर को ही, ठीक है। तो इनको रामशाह को हटाया ओरछा की गद्दी से और जागीर कहाँ की दे दी थी, बानपुर की। अब इनके वंशज होंगे आगे जाकर के भरत सिंह, ठीक है। तो इनके वंशज हुए कौन, भरत सिंह इनके वंशज हुए। तो भरत सिंह जो है इनको मुगल दरबार से एक क्षेत्र और मिल जाएगा, चंदेरी।
जब चंदेरी क्षेत्र इनको मिला तब से इस क्षेत्र को याद रखिएगा, जो आपके भरत सिंह हैं, भरत सिंह के समय पे मुगल दरबार से इनको एक और क्षेत्र मिल चुका है, चंदेरी। अब जब चंदेरी क्षेत्र इनको मिला उसके बाद इस रियासत को चंदेरी बानपुर रियासत कहा गया। क्या कहा गया? चंदेरी बानपुर रियासत कहा गया। और यही जो भरत सिंह हैं, अब ये अपनी राजधानी भी परिवर्तन करने वाले हैं। तो ये अपनी राजधानी जो है अब बानपुर से कहां लेकर आएंगे? चंदेरी ले आएंगे। तो अब इनकी राजधानी कहां हो गई? चंदेरी हो गई। ठीक है, तो याद देखिएगा, ओरछा के राजा थे, उनको जागीर दे दी। जागीर के बाद उन्होंने राजधानी किसको बनाया? जागीर जहां मिली थी उसको ही राजधानी बनाया, यानी बानपुर को। उनके आगे जाकर वंशज होंगे जिनको चंदेरी मिलेगा, रियासत चंदेरी बानपुर रियासत कहलाएगी। और यह अपनी राजधानी जो है भरत सिंह राजधानी कहाँ लेकर आएंगे? चंदेरी। अब आगे एक और वंशज आएंगे जो कि अब आपके नागपुर के भोसले मोर प्रहलाद नामक इनके वंशज हुए, जो आगे जाकर के नागपुर के भोसले और आपके सिंधिया, ग्वालियर के सिंधियाओं से युद्ध लड़ने वाले हैं और यहाँ पर वो पराजित हो जाएंगे। तो याद रखिएगा, मोद प्रहलाद पर आक्रमण किया किसने? आपके संयुक्त सेना थी सिंधियाओं की, और किसकी सेना थी यहाँ पर? आपके <clears throat> सिंधियाओं की, और दूसरे थे नागपुर के भोसले। इनने इन पर आक्रमण किया और यह चंदेरी नामक क्षेत्र जो है वो हार गए। तो चंदेरी का बहुत सारा क्षेत्र हार गए। तो अब ये फिर से राजधानी बदलेंगे, तो ये राजधानी अपनी चंदेरी से फिर कहां ले जाएंगे? बानपुर लेकर जाएंगे। ठीक है, देखा हमने पहले रामशाह के समय पर राजधानी कहां? बानपुर ही थी। फिर कौन आने वाले हैं? भरत सिंह। तो भरत सिंह राजधानी कहां लेकर आएंगे? चंदेरी। फिर आएंगे कौन? मोर प्रहलाद। मोर प्रहलाद फिर से कहां लेकर जाएंगे? आपके बानपुर। अब अंतिम शासक की बात कर लेते हैं। ठीक है, अच्छा एक और महत्वपूर्ण बात है कि अब अगले हैं आने वाले हैं मर्दन सिंह। ठीक है, मतलब अंतिम शासक कौन हुए यहाँ पर? मर्दन सिंह इनके अंतिम शासक हुए, उस पर बात करते हैं। अब होता यह है कि मर्दन सिंह के पूर्वज जो है चंदेरी इलाका हार चुके हैं, और यह चंदेरी इलाका किसके पास में? सिंधियाओं के पास में है। इन्हीं आपके मर्दन सिंह के समय पर ही एक विद्रोह होने वाला है, अभी थोड़ी देर पहले बात की थी, जिसका नाम है कौन सा विद्रोह? बुंदेला विद्रोह। बुंदेला विद्रोह होगा। और इस बुंदेला विद्रोह कब हुआ था? 1842 में यह विद्रोह हुआ। अब इस विद्रोह में दो महत्वपूर्ण व्यक्ति यहां पर भाग ले रहे थे। एक है मधुकर शाह, मधुकर शाह, और दूसरे हैं इनके भाई गणेश जू।
इनके भाई गणेश जू दोनों विद्रोह कर रहे थे। अब यहां मर्दन सिंह को लगा कि अगर ये अंग्रेजों की सहायता कर देते हैं तो अंग्रेज इनकी सहायता करने के एवज में जो पूर्वज द्वारा जो क्षेत्र खो दिया गया, यानी चंदेरी क्षेत्र जो ये खो चुके थे, वह क्षेत्र यह वापस पा सकते हैं। इस कारण से इन्होंने क्या कर दी, अंग्रेजों की सहायता कर दी। तो याद रखिएगा इन्होंने क्या कर दिया, अंग्रेजों की सहायता कर दी, अंग्रेजों की सहायता की इसमें, बुंदेला विद्रोह को दबाने में। और तो और इन्होंने मधुकर शाह और गणेश गणेश जू को पकड़ करके अंग्रेजों के सुपुर्द कर दिया। इन्होंने किसको दे दिया, अंग्रेजों को दे दिया। ठीक है, किसको गिरफ्तार किया, मधुकर शाह को और गणेश जू को पकड़ के अंग्रेजों के सुपुर्द कर दिया। वहीं जो है मधुकर शाह को फांसी दे दी गई थी, याद रखिएगा इनको फांसी दे दी गई थी, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इनको फांसी दी गई थी सागर में। तो इनको कहाँ फांसी दी गई थी, याद रखिएगा मधुकर शाह जो थे इनको फांसी दी गई थी सागर में, और गणेश जू जो है इनको आजीवन कारावास मिला था, आजीवन कारावास, तो इनको आजीवन कारावास दिया गया था। ठीक है, तो विद्रोह समाप्त करने में इन्होंने किसकी सहायता कर दी है, अंग्रेजों की सहायता कर दी। ठीक है, अब अंग्रेजों की सहायता तो कर दी, लेकिन यह अंग्रेजों जो चाह रहे थे वो इनको नहीं मिला। ये चाह रहे थे कि चंदेरी नामक क्षेत्र वो सिंधिया से लेकर किसको कर दे दें, क्योंकि सिंधियाओं ने बुंदेला विद्रोह में विद्रोहियों की सहायता की थी। मैं आपको बता दूं कि बुंदेला विद्रोह जब हुआ तो बुंदेला विद्रोह में सिंधिया शासकों ने जो प्रकार से जो भी विद्रोह कर रहे थे उन सबकी सहायता की थी, और सिंधियाओं से अंग्रेजों ने कुछ क्षेत्र को छीन भी लिया था इस कारण से। तो वो क्षेत्र छीनने के कारण, जिसमें से चंदेरी भी शामिल था, तो ये चाह रहे थे कि चंदेरी अब किसको मिल जाएगा, इनको मिल जाएगा, लेकिन अंग्रेजों ने नहीं दिया और अंग्रेजी शासन में मिला लिया उसको। अब यह छला हुआ सा महसूस कर रहे थे कि अंग्रेजों की सहायता तो करी, लेकिन जिस कारण से करी, जिस प्रयोजन से करी, वह पूर्ण नहीं हो पाया। तो अब जो है यह जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होगी, तो याद रखिए जब क्या होने वाला है, 1857 की रिवॉल्ट होगी, तब यह विद्रोह करने वाले हैं। ठीक है, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने भाग लिया था। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने क्या किया था, भाग लिया था। साथ ही इनके एक मित्र भी थे, शाहगढ़ के नरेश बखतवली। बखतवली जो है, बखतवली शाहगढ़ के, वो इनके मित्र हुआ करते थे, और साथ ही इनकी अच्छी जान पहचान हुआ करती थी रानी लक्ष्मीबाई से। और रानी लक्ष्मीबाई क्या कर रही थी, लक्ष्मीबाई जो है ग्वालियर से क्या कर रही थी, विद्रोह कर रही थी। ये ग्वालियर से जो है क्या कर रही हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग ले रही हैं 1857 की रिवोल्ट में। तो अब ये जो है ये भी क्या करने वाले हैं, अंग्रेजों के विरुद्ध मर्दन सिंह भी अब भाग लेंगे, ठीक है। और मर्दन सिंह और अंग्रेजों के मध्य युद्ध भी होगा। यहाँ पर जो है आपका स्टुअर्ट जो है आक्रमण करने वाले इनके क्षेत्र पर और अधिकार कर लेंगे। कुछ समय के लिए तो भूमिगत रहे मर्दन सिंह, बाद में अंग्रेजों के सामने इन्होंने सरेंडर कर दिया था, ठीक है। तो यहाँ तक थोड़ी बहुत कहानी समझ में आ रही होगी कि मर्दन सिंह ने पहले अंग्रेजों की सहायता की बुंदेला विद्रोह समाप्त करने में, मधुकर शाह और गणेश जी को अंग्रेजों के सुपुर्द कर दिया था। बाद में अठारह सत्तावन की क्रांति में यह भाग लेने वाले हैं चंदेरी बानपुर क्षेत्र से, ठीक है। चलिए तो आगे समझते हैं, अगली रियासत पर आते हैं। चंदेरी बानपुर रियासत के इतने सारे राजा हैं, लेकिन हमने सबसे पहले राम शाह के बारे में पढ़ा था जो महत्वपूर्ण है, फिर हमने भरत शाह के बारे में पढ़ा था, फिर हमने मोद प्रहलाद के बारे में पढ़ा और लास्ट में मर्दन सिंह के बारे में पढ़ा। इसके बाद जब अंग्रेजों ने इनके क्षेत्र पर अधिकार कर दिया था तब इनको पेंशन देना शुरू कर दिया और इनके क्षेत्र को ग्वालियर रियासत को दे दिया गया था, क्योंकि सिंधियाओं ने बुंदेला विद्रोह में तो अंग्रेजों का विद्रोह विद्रोहियों का साथ दे दिया था, लेकिन अठारह सत्तावन की क्रांति में ये अंग्रेजों का साथ देने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं बेटा, अगली रियासत है हमारी शाहगढ़ रियासत। शाहगढ़ रियासत के संस्थापक याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, तो इनके संस्थापक थे पृथ्वी सिंह। पृथ्वी सिंह इनके क्या थे, संस्थापक हुए। साथ ही यदि हम बात करते हैं तो अगले जो शासक बनने वाले हैं वो कौन है, आपका हरि सिंह है, ठीक। अच्छा, इनके बारे में समझ लेते हैं, पृथ्वी सिंह के बारे में, इन्होंने स्थापना कैसे की थी। तो जब राजा छत्रसाल जो थे, छत्रसाल के बाद में पन्ना किसको मिला, हृदय शाह को। और हृदय शाह का जब देहांत होगा उसी समय यह विद्रोह करने वाले हैं और एक अपनी अलग रियासत शाहगढ़ रियासत स्थापित करने वाले हैं। साथ में अगले शासक बनेंगे कौन सा, राजा हरि सिंह, जो अपनी राजधानी को, क्योंकि पहले राजधानी कहाँ है यहाँ पे इनके समय पर, शाहगढ़ है, शाहगढ़ है। और अब इस शाहगढ़ से राजधानी गढ़ाकोटा, गढ़ाकोटा कहाँ पर है, आपके सागर के पास में, ठीक है। गढ़ाकोटा कहाँ है, सागर के निकट है। तो गढ़ाकोटा इन्होंने अपनी राजधानी कर लिया, किसने, राजा हरि सिंह ने अपनी राजधानी कर लिया था। इसके बाद अगले इंपॉर्टेंट शासक है मर्दन सिंह। मर्दन सिंह पर सिंधियाओं ने और भोसलों की सेना ने आक्रमण किया। अभी भोसले कहाँ के थे, नागपुर के भोसले। इन्होंने आक्रमण किया, तो इन्होंने जब आक्रमण किया तो मर्दन सिंह को पराजित किया और मर्दन सिंह के पराजित करने के बाद इनका गढ़ाकोटा पर अधिकार कर लिया। अब गढ़ाकोटा तो इनका बचा नहीं, और साथ ही इसी युद्ध में जो है मर्दन सिंह का देहांत हो गया। और तो और मर्दन सिंह ने एक महत्वपूर्ण निर्माण कराया था, मालथौन का दुर्ग जो है, जो सागर में है, उसका निर्माण किसने कराया था, मर्दन सिंह जी ने करवाया था। तो मर्दन सिंह ने एक महत्वपूर्ण निर्माण कार्य कराया है, मालथौन का दुर्ग।
अब यहाँ पर ये सिंधियाओं से हार चुके हैं, राज भोसले से हार चुके हैं, इनकी मृत्यु हो गई है। तो अब इनके बाद जो शासक बने अर्जुन सिंह, ये पुनः से गढ़ाकोटा से राजधानी कहाँ लेकर चले जाएंगे? शाहगढ़ लेकर चले जाएंगे। हमने देखा पहले शाहगढ़ बनी, शाहगढ़ से कहाँ पर आ गई आपकी गढ़ाकोटा, और गढ़ाकोटा से फिर से कहाँ आ गई शाहगढ़। फिर अर्जुन सिंह के बाद उनके पुत्र शासक बनने वाले हैं राजा बखतवली। बखतवली भी प्रारंभ में सेम टू सेम कहानी किसके से ऐसे चलने वाली है, इनकी कहानी मर्दन सिंह, जो अभी हमने देखा चंदेरी बानपुर रियासत के मर्दन सिंह थे, उनकी कहानी देखी, समथिंग समथिंग वैसी ही कहानी इनकी थी। इनने भी क्या किया, अंग्रेजों का, जब अंग्रेजों के विरुद्ध एक विद्रोह हुआ, बुंदेला विद्रोह, बुंदेला विद्रोह जो हुआ 1842 का, इसमें ये अंग्रेजों की सहायता कर देते हैं और आपके हृदय शाह, हृदय शाह को गिरफ्तार करके अंग्रेजों को सौंप देते हैं और हृदय शाह को जो है फांसी दे दी जाती है। हृदय शाह जो है उनको फांसी दे दी जाती। कहाँ दी गई थी इनको फांसी? इनको फांसी दी गई थी जबलपुर में। ठीक है, तो इनको कहाँ दे दी गई फांसी? जबलपुर में। तो विद्रोह, पहले बुंदेला विद्रोह समाप्त करने में सहायता की, ये भी सोच रहे थे कि अब जो है अगर हम अंग्रेजों की सहायता कर देंगे तो अंग्रेज जो हमारे पूर्वजों ने क्षेत्र खोया है गढ़ा कोटा वाला, वह गढ़ा कोटा क्षेत्र वापस हमको मिल जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, इनको नहीं मिला। अब ये भी जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होगी, अभी मैंने बताया था कि ये किसके मित्र थे, यह मित्र थे मर्दन सिंह। कौन? बानपुर के नरेश मर्दन सिंह के यह मित्र हुआ करते थे। तो अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति होने वाली है तो उस क्रांति में यह भी भाग लेंगे। और तो और इनके साथ अंग्रेजों से युद्ध लड़ने में एक बहुत ही महत्वपूर्ण नाम सामने आता है, इनके सेनापति बौधन दउआ का। बौधन दउआ इनके ही सेनापति थे, यह पीएससी में क्वेश्चन पूछा गया है। तो बौधन दउआ जो है अंग्रेजों से युद्ध लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख अगर देखा जाए तो सेनानियों में से एक थे बौधन दउआ, जो सेनापति हुए किसके? शाहगढ़ के बखतवली के। तो बखतवली भी जो है किससे? अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांति करने वाले। मैंने बताया था कि रानी दुर्गावती, रानी सॉरी रानी लक्ष्मीबाई से भी इनका संबंध था, मित्र हुआ करते थे। साथ ही इनका संबंध किससे था? आपके मर्दन सिंह जो शाहगढ़ के, चंदेरी बानपुर के राजा हुए मर्दन सिंह, उनसे भी इनका था। और शाहगढ़ के कौन हुए? आपके बखतवली हुए। ठीक है, चलिए, तो इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था। अब अगली रियासत है यहाँ पर छतरपुर रियासत। तो हमने देखा था कि छतरपुर नामक जो नगर है वो किसने बसाया था? राजा छत्रसाल ने बसाया था। ठीक है, तो राजा छत्रसाल जो हैं उन्होंने किसे बसाया था? छतरपुर नगर।
लेकिन जब हम संस्थापक की बात करते हैं तो इनके संस्थापक जो हैं वो संस्थापक कौन है? वो है सोनूजे पवार, ठीक है। तो सोनेजू पवार जो हैं वो इसके संस्थापक हुए, प्रथम शासक हुए। इन्होंने क्या किया, आसपास की रियासतों का थोड़ा-थोड़ा क्षेत्र पर अधिकार किया और अधिकार करने के पश्चात अपने आप को राजा घोषित कर दिया और एक नई रियासत अस्तित्व में आई जिसका नाम था छतरपुर रियासत, ठीक है। छतरपुर रियासत के बाद अब अगले शासक बनेंगे प्रताप सिंह, ठीक है, प्रताप सिंह बनेंगे। प्रताप सिंह जो है ये देखा जाए तो अंग्रेजों से संधि करने वाले हैं, ठीक है। तो एक प्रकार की सुरक्षात्मक संधि इन्होंने अंग्रेजों से कर ली थी। उसी समय कर्नल बैली जो है यहाँ घूमने आते हैं और कर्नल बैली जो है उनकी बहुत अच्छी मित्रता हो जाती है आपके प्रताप सिंह से, और वो प्रताप सिंह को एक उपाधि देने वाले हैं, राजा बहादुर की उपाधि देंगे। तो याद रखिएगा कर्नल वैली जो थे, कर्नल वैली ने इन्हें राजा बहादुर की उपाधि दी थी। राजा बहादुर की उपाधि से वह सुसज्जित करने वाले हैं। देखिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट देखना है तो याद रखिएगा, सबसे पहले संस्थापक याद रखिएगा, और कर्नल वैली जो है उन्होंने राजा बहादुर की उपाधि दी थी प्रताप सिंह जी को। ये बात बहुत महत्वपूर्ण है। अगले राजा होने वाले हैं जगतराज, ठीक है। तो अंतिम राजा जो होंगे यहाँ पर कौन होंगे? जगतराज होंगे। अब अगली रियासत पर आगे बढ़ते हैं, वह है आपकी कौन सी? विजराहोगढ़ रियासत। विजराहोगढ़ रियासत के संस्थापक हुए बेनी हजूरी कछवाहा। याद रखिएगा इसके संस्थापक कौन होंगे? बेनी हजूरी कछवाहा जो हैं वो पहले देखा जाए तो इनके दादा बेनी हजूरी कछवाहा के जो दादा हैं वो ओरछा की सेना में एक प्रकार से सेनापति हुए। आगे जाकर के बेनी हजूरी कछवाहा क्या करने वाले हैं, वो थोड़े थोड़े क्षेत्र पर अधिकार करेंगे, क्योंकि उस टाइम पर राजनीतिक थोड़ा सा उथल पुथल चल रही थी, पन्ना रियासत में भी, ओरछा रियासत में भी, तो थोड़े थोड़े क्षेत्र पर अधिकार करते हैं और अधिकार करने के बाद अपना स्वयं की एक सत्ता स्थापित करते हैं और यहाँ से अस्तित्व में आती है आपकी आपकी विजयराघवगढ़ रियासत। लेकिन बेनी हजूरी कछवाहा के शासनकाल के बाद इनकी रियासत दो भागों में बढ़ जाती है। एक है मैहर क्षेत्र, ठीक है, एक है मैहर क्षेत्र और दूसरा है विजराहोगढ़, ठीक है। तो दो रियासतों में यहाँ पर यह बढ़ जाती है। उसी समय देखा जाए तो मैहर क्षेत्र जो है वो प्राप्त होता है विष्णु सिंह को। किसको प्राप्त हुआ है मैहर? विष्णु सिंह को प्राप्त हुआ है। वहीं विजराहोगढ़ प्राप्त होता है प्रयागदास को, ठीक है, किसको प्राप्त हुआ है? प्रयागदास को। और प्रयागदास के बाद अब अंतिम शासक होने वाले हैं सरजू प्रसाद। अब सरजू प्रसाद जी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, उनको हम देख लेते हैं। सूरज प्रसाद भी कई जगह नाम मिलता है।
सरजू प्रसाद या सूरज प्रसाद भी नाम मिलता है। तो इन्होंने बेटा अठारह की क्रांति में भाग लिया था। और कहाँ से लिया था? इन्होंने भाग लिया था कटनी क्षेत्र से। और बिजराहगढ़ कहाँ आता है आपका? कटनी जिले में ही आता है। तो यहाँ से ही इन्होंने अठारह की क्रांति में भाग लिया था। ठीक है, तो अठारह की क्रांतिकारी थे ये। अब थोड़ा सा कहानी समझ लेते हैं। हुआ ये कि जिस समय इनके पिता प्रयागदास का देहांत हुआ उस समय यह अल्प आयु थे। तो अल्प आयु होने के कारण, अल्प आयु थे, ठीक है, जब इनके पिता का देहांत हुआ, इस कारण से इनके राज्य में एक तहसीलदार की नियुक्ति की गई। और वास्तव में सारी सत्ता जो है किसके हाथों पर थी? तहसीलदार के हाथों पर आ चुकी थी। ठीक है, और अब देखा जाए तो सूरज प्रसाद वह बालिग भी हो चुके थे, लेकिन सत्ता कौन चला रहे थे? ये तहसीलदार ही चला रहे थे। इस बात से रुष्ट होकर के अब यह अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन करने वाले हैं। अंग्रेजों के विरुद्ध यह आंदोलन करेंगे, तहसीलदार की यह हत्या कर देते हैं और कटनी वाले क्षेत्र से आंदोलन करते हैं। वास्तव में इन्होंने यह कदम या क्रांति कदम तब उठाया जब इनके मित्र का, मित्र को तोप के सामने खड़े करके उड़ा दिया गया। और इनके मित्र थे आपके शंकर शाह के पुत्र रघुनाथ शाह। रघुनाथ शाह जो है इनके मित्र हुआ करते थे। रघुनाथ शाह कहाँ के हैं? अब ये जबलपुर से। जबलपुर में ये अठारह सत्तावन की क्रांति में भाग ले रहे थे, 1857 की रिवोल्ट में। लेकिन होता यह है कि शंकर शाह और इनके पिता, सॉरी, शंकर शाह और उनके पुत्र रघुनाथ शाह को कमांडर क्लार्क जो है तोप के सामने खड़े करके उड़ा देते हैं। अब इनके देहांत के तुरंत पश्चात जैसे ही रघुनाथ शाह की सूचना प्राप्त होती सरजू प्रसाद को कि इनका देहांत हो चुका है, जैसे ही सूचना प्राप्त होती है यह तहसीलदार की हत्या करते हैं और अब क्रांति की शुरुआत कर देते हैं यह कटनी जिले से। तो कटनी जिले से अठारह सत्तावन की क्रांति करने वाले व्यक्ति कौन है? सूरज प्रसाद हैं। बाद में अंग्रेज जो है इनको गिरफ्तार कर लेते हैं और बाद में इन्हें जेल में भेज दिया जाता है। तो कहा जाता है जेल में ही दो मत हैं, कहा जाता है बांदा में इन्हें फांसी दे दी गई थी और कुछ लोग का मानना है कि यह जेल में थे और इनका नेचुरल डेथ हुई थी। अब अगली रियासत पढ़ लेते हैं, दतिया रियासत। याद होगा यह दतिया रियासत मैंने बताया था अस्तित्व में कब आई थी, तो जब वीर सिंह देव शासक हुआ करते थे तो वीर सिंह देव के समय दो रियासत आई थी अस्तित्व में। पहली थी आपकी बानपुर और दूसरी कौन सी है? दतिया। यह अपने छठवें पुत्र भगवान दास बुंदेला को क्या करते हैं, अब अगला यहाँ पर एक प्रकार से शासक बना करके भेज देते हैं दतिया में। तो दतिया रियासत वीर सिंह देव के समय पर ही अस्तित्व में आई और इसके संस्थापक कौन माने जाते हैं? भगवान दास बुंदेला माने जाते हैं।
ठीक है, इसके अलावा यदि हम बात करते हैं तो इनके समकालीन ही थे कवि केशवदास, और केशवदास ने ही वीर वीर चरित्र लिखा था। याद रखिए, मैंने बताया था उस समय पर भी कि राम शाह के दरबार में हुआ करते थे, फिर बाद में यदि देखा जाए तो किसके, वीर सिंह देव के दरबार में थे, तो इनके समकालीन ही वो थे जिन्होंने वीर सिंह चरित्र नामक एक ग्रंथ लिखा है। वो कौन है? कवि केशव हैं। इसके अलावा ज्यादा कुछ महत्वपूर्ण यहाँ से नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं बेटा हम। तो अब हम bundelkhand की जो महत्वपूर्ण स्थापत्य कला है उस पर चर्चा कर लेते हैं। तो स्थापत्य कला में यदि हम बात करते हैं, सबसे पहले ओरछा दुर्ग की ही बात करते हैं। तो ओरछा दुर्ग का निर्माण जो है वो किसने कराया था? जो संस्थापक थे ओरछा के, अर्थात रुद्र प्रताप सिंह। यह कहां पर अवस्थित है? तो यह है आपके ओरछा में, जो कि वर्तमान किस जिले में आता है? वर्तमान निवाड़ी जिले पर आता है। ठीक है, इसके अलावा दूसरे यदि हम बात करते हैं तो जहांगीर महल, जहांगीर महल पर भी हम बात कर चुके थे कि जब वीर सिंह देव का शासन चल रहा था उस समय जो है जहांगीर मध्य प्रदेश आते हैं और उनके आगमन पर ही राजा वीर सिंह देव के द्वारा ही आपका निर्माण किसका कराया जाता है? जहांगीर महल का, जो कहाँ स्थित है? ओरछा में अवस्थित है। तो निर्माणकर्ता कौन है? वीर सिंह देव बुंदेला। इसके अलावा भी कुछ महत्वपूर्ण निर्माण हैं, जैसे चतुर्भुज मंदिर, इसका निर्माण किसने कराया था? मधुकर शाह ने कराया था। ठीक है, इसके बाद मधुकर शाह से इंपॉर्टेंट एक और है राम राजा मंदिर या राजा मंदिर। ठीक है, तो दो मंदिर यहाँ पर किसने बनवाए थे? मधुकर शाह ने बनवाए थे। लक्ष्मी मंदिर का निर्माण कराया है वीर सिंह देव ने। शीश महल जो है उसका निर्माण कराया है महाराजा उदोत सिंह ने। बाद में यदि हम बात करें राय प्रवीण महल जो है इसे निर्माण कराया था इंद्रजीत सिंह ने। इसके बाद खुमान सिंह जो है, खुमान सिंह हवेली, इसका निर्माण भी खुमान सिंह ने ही कराया था, जो कि पहाड़ सिंह, मैंने बता था, पढ़ा था कि अपन ने बताया था पहले ही कि पहाड़ सिंह कौन थे, जो झार सिंह के बाद पहाड़ सिंह बनने वाले हैं। तो पहाड़ सिंह के जो है सामंत हुआ करते थे खुमान सिंह, इन्होंने खुमान सिंह हवेली बनवाई थी। तो यह कुछ प्रमुख स्थापत्य कला थी जो हमने आज पढ़ी। तो इसके साथ ही बेटा आज हमारी यह रियासत पूरी होती है। ठीक है, तो आज हमने जितने भी bundelkhand की रियासतें थी वो सारी कंप्लीट करी हैं। उम्मीद करता हूं कि आज का यह लेक्चर, आज का यह वीडियो आपके लिए उपयोगी साबित हो। मेरी हमेशा से यही कोशिश रहती है कि मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट ला सकूं जो कि एक प्रकार से एग्ज़ाम ओरिएंटेड हो, ठीक है। तो आगे इसी प्रकार से आपके मध्य प्रदेश के इतिहास और भी कुछ चीज़ें हैं जो मुझे ऐसा लगेगा कि आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं, तो उस पर मैं आपके लिए लगातार वीडियोस लेता लाता रहूँगा। चलिए, तो आज के लिए फिर यहीं पर विदा लेते हैं, फिर कल मुलाकात होगी। जय हिंद, जय भारत।